नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। तो हम लोग यहाँ पे UPPCS RO ARO के लेकर टेस्ट सीरीज देख रहे थे और ये हम लोग टेस्ट जो देख रहे हैं आपकी Dhyeya IAS से देख रहे हैं। और यदि बात करें तो इसमें हम लोग टोटल जो है आपका आठ टेस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। टोटल इसमें दस टेस्ट है। तो इसमें जैसे मैं आप सभी को बताया ही था कि पाँच जो है जीएस का टेस्ट था और पाँच जो है आपका हिंदी का, जिसमें यदि बात करें तो जीएस का चार टेस्ट कंप्लीट हो गया है, हिंदी का तीन टेस्ट। आज हम लोग जीएस का जो इसका टेस्ट नंबर पाँचवा है वो करेंगे, यानी टोटल मिला जुला के ये नौवां नंबर टेस्ट होगा और इसके बाद एक टेस्ट और होगा आपका हिंदी का, तो ये आपको Dhyeya IAS वाला कंप्लीट हो जाएगा। pcs mantra से आपको सात टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया गया, टोटल सात टेस्ट आपका कंप्लीट हो गया है, तो उसमें भी पाँच टेस्ट बचा हुआ है, ठीक है। बारह टेस्ट वहाँ है आपको pcs mantra का, तो ये जो पाँच टेस्ट बचा हुआ है ये भी हम आपको करवा देंगे, ठीक है। इसके अलावा जो भी बेहतर कंटेंट होगा, और एक तो आप सभी के लिए और एक काम किया जाएगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितने भी RO ARO के आए हैं, चाहे वो हिंदी का हो या जीएस का हो, वो सारा क्वेश्चन हम लोग करेंगे, ताकि आप लोग रियल टाइम में भी एक बार क्वेश्चन देख लें कि कैसा प्रश्न जो है पूछा गया है और उसी के आसपास जो है प्रश्नों का स्तर रहेगा। बाकी आप लोग रिवीजन करते रहें। रिवीजन के लिए मैं बता दूंगा प्लेलिस्ट पे आप जाएंगे और बाकी अधिक लोगों का डिमांड होगा तो आप सभी के लिए जो भी आपका डिमांड होगा उसके जो है अनुसार काम हम करेंगे। चूँकि यहाँ पे आप लोग फीडबैक में अपना लिख सकते हैं कि आपका यदि कोई डिमांडिंग टॉपिक है या आप कुछ उम्मीद करते हैं, ठीक है, जो कराया जाए, तो उनको ध्यान में रखते हुए आगे काम किया जाएगा। चलिए, तो आज इसका ये टेस्ट नंबर फाइव है जीएस वाला, और इसमें यदि ध्यान देंगे तो ये तो फुल लेंथ का आपका टेस्ट है, प्लस इसमें करंट अफेयर भी रखा गया है और ये करंट अफेयर आपका मई दो हज़ार तेईस का रखा गया है, ठीक। और पीडीएफ का है तो तीन चार पीडीएफ दे दिया गया है, बाकी जो भी चार पाँच पीडीएफ बचा हुआ है वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। थोड़ा पेशेंस रखेंगे उसके लिए, पीडीएफ भी आपको मिल जाया करेगा। अभी तक देखिए जितना भी टेस्ट यहाँ पे हुआ है या कोई भी कंटेंट यहाँ पे कंप्लीट कराया गया है तो सारा का पीडीएफ अवेलेबल कराया गया है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक। चलिए, तो जैसा मैं बताता हूँ वैसा ही आप लोग करेंगे तो वो जो है इफिशियंट होगा। एक सौ चालीस प्रश्न यहाँ पे आपको टोटल, तो एक सौ चालीस प्रश्न है, तो आपके पास यदि ओ एम आर सीट है तो ओ एम आर सीट ले लें, नहीं है तो आप जो है एक से लेके एक सौ चालीस तक नंबरिंग कर लें और एक एक आंसर करें। हम सफिशिएंट टाइम देंगे आप सभी के लिए और साथ साथ पैरेलली मिलाते रहें। देखिए गलत करके यदि सही करते हैं ज़्यादा आपको याद होगा, ये बात आप करके देखें फिर आपको समझ में आएगा, ठीक है। कुछ चेंजेज करने की ज़रूरत है। बाकी आपका टेस्ट भी हो जाएगा कि अभी जो है आप कितना तैयार हैं इस एग्जाम के लिए, अगर आज एग्जाम होता तो आपकी तैयारी किस स्तर पे है। और बाकी एक एनालिसिस का और वीडियो लेके आएंगे। वैसे एक जो है सिलेबस का वीडियो ऑलरेडी RO ARO का बना हुआ है, एक एनालिसिस हम टॉपिक वाइज लेके आएंगे कि किन से टॉपिक से कौन कौन सा प्रश्न आपको किस तरह से जो है बनाए जाते हैं। हिस्ट्री में भी सबसे ज़्यादा कहाँ से प्रश्न बन रहा है, ज्योग्राफी में कहाँ से प्रश्न बनाया जा रहा है, ठीक है। अगर इकोनॉमी में कुछ प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो किन टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। एक एनालिसिस वीडियो जो है लेके हम कोशिश करेंगे, उसमें टाइम थोड़ा लगेगा, मुझे खुद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए एनालिसिस करना होगा, तो वो एक वीडियो आपके लिए बनेगा। बाकी आप अपना प्रिपरेशन करते रहें। चलिए फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं।
एक एक प्रश्न को आप लोग हल करेंगे। देखिए पहला प्रश्न है आपका, पंचायती राज से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए और इसमें सही कथन चुनिए। पहला स्टेटमेंट है, बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज पद्धति सुझाया गया था। दूसरा है, इनके द्वारा ग्राम पंचायत की स्थापना अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए प्रतिनिधि के द्वारा, जबकि पंचायत समिति का गठन प्रत्यक्ष रूप से चुने गए सदस्य द्वारा सुझाया गया है। देखिए आप लोग इसके आंसर जो है कर लिए होंगे। देखिए पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल ही सही है कि बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा ही तीन स्तरीय सुझाया गया था। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पे आपको गलत है। देखिए क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ पे पूछा गया है ग्राम पंचायत की स्थापना अप्रत्यक्ष रूप से, ये अप्रत्यक्ष नहीं प्रत्यक्ष रूप से होता है, ठीक है। जबकि देखेंगे कि पंचायत समिति का गठन अप्रत्यक्ष रूप से होता है, तो स्टेटमेंट थोड़ा गड़बड़ है। यहाँ पर केवल एक ही सही है, ऑप्शन ए जो भी किए हैं उनका बिल्कुल ही सही है। अगला कथन कारण वाला दिया है। अब देखिए ऐसे प्रश्न तो जनरली कथन कारण वाली आर ओ आर ओ में देखने को मिलते नहीं है, लेकिन आपको एक आध प्रश्न देखने को मिल सकते हैं, इसलिए आपको मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए, ठीक है। देखिए भारत के महान्यायाधीश न तो सरकार का पूर्णकालीन वकील है, न ही एक सरकारी कर्मी की श्रेणी में आता है। पहला स्टेटमेंट है, ये कथन है। कारण क्या है, उसे एक संसद सदस्य की तरह सभी भत्ते एवं विशेषाधिकार प्राप्त है। आपको बताना है इसमें कौन सा आंसर होगा, ठीक है। देखिए ऑप्शन तो आप सभी को दिख ही रहा होगा, जैसे जो है परंपरागत ऑप्शन होता है, लेकिन आप लोग को मैं बार बार बताया हूँ कि ऑप्शन आजकल चेंज किया जा रहा है। अभी हाल फिलहाल आपका यूपीपीसीएस का एग्जाम हुआ था, वहाँ पे ऑप्शन ए जो है ऑप्शन आपका सी में दिख रहा था, सी जो है ये में दिख रहा था, तो इस बात को थोड़ा ध्यान में रखेंगे। चलिए आप लोग इसका आंसर जो है कर लिए होंगे। इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, देखिए दोनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन इसका एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है, ऑप्शन बी ही होगा। भारत का महान्यायाधीश जो है न ही सरकार का पूर्णकालीन वकील होता है और ना ही जो है सरकार जो है कर्मी की श्रेणी में भी आता है, बात सही है। दूसरा स्टेटमेंट जो है देखें, देखिए उसे जो है शर्तों के निजी विधिक प्रैक्टिस पे रोका जा सकता है जब चाहा जाए, तो सरकारी कर्मी की श्रेणी में तो नहीं आता है। और उसे एक संसद सदस्य की तरह भत्ते और विशेष अधिकार प्राप्त है, ये बात सही है, ठीक है, लेकिन इससे इसका कोई रिलेशन नहीं बन रहा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये अभी हम लोग राज्य व्यवस्था से प्रश्न देखें। राज्य व्यवस्था से जनरली जो है आपका आर ओ आर ओ में लगभग देख के चले तो 10 से 12 प्रश्न आपको पूछे जाते हैं एवरेज। सूची एक को सूची दो से मिलाना है और ये फैक्चुअल सा प्रश्न है। जाकिर हुसैन, ज्ञानी जैल सिंह है, प्रतिभा पाटिल है, एपीजे अब्दुल कलाम कब कौन रहे हैं, यदि मोटा मोटा भी आपको डाटा ध्यान होगा तो आप लोग कर लेंगे, ठीक। देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे यहाँ पे। देखिए जाकिर हुसैन की बात करेंगे, इसमें देखिए जो भी आपको लेटेस्ट, जैसे एपीजे अब्दुल कलाम ही दिया है, तो एपीजे अब्दुल कलाम 2002 से साथ ही रहे थे, ठीक है, तो ये तो 4 ही बनेगा, ठीक। और देखिए 4 बन रहा है तो ऑप्शन थोड़ा देखें, डी का 4 तो यहीं पे अपने को दिख रहा है, तो ऐसे में आंसर यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका, ऑप्शन जो है बी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन क्या बनेगा इसका, बी बनेगा। और ऐसे देख लें तो जाकिर हुसैन सड़सठ से उनहत्तर तक ही रहे थे, ज्ञानी जैल सिंह इनके बाद बयासी से नवासी तक, प्रतिभा पाटिल 2007 से 12 तक। और अभी आप सभी को पता ही है द्रौपदी मुर्मू, आप लोग कमेंट बॉक्स में चाहे तो लिख सकते हैं द्रौपदी मुर्मू जो है किस नंबर का जो है राष्ट्रपति बनी है, उनका नंबर व्यक्तिगत क्रम जो है कितना है। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, इसमें गलत कौन है ये बताना है। राज्यसभा का संगठन, ये आर्टिकल जो है आपका अनुच्छेद 80 में, लोकसभा आपको इक्यासी में, राष्ट्रपति का विशेष संबोधन अनुच्छेद अठासी, लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के बारे में आपको अनुच्छेद तिरानवे में। देखिए यहाँ पे क्या बताना है, गलत कौन सा है, तो ये आप लोग आंसर इसका किए होंगे और सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी, राष्ट्रपति का विशेष अधिवेशन जो है ये आपको अनुच्छेद सतासी में, अनुच्छेद सतासी में है, ऐसे ये गलत हो जाएगा और बाकी सब यहाँ पे सही है। अगला प्रश्न देखिए, ये पूछा गया आपको निम्न कथनों विचार कीजिए और बताइए इसमें कौन सा सही है। न्यायालय का अवमानना सिविल या आपराधिक दोनों प्रकार के मामले में हो सकती है। उच्चतम न्यायालय में न्यायिक समीक्षा की शक्ति निहित है, यानी सुप्रीम कोर्ट की बात की जा रही है। क्या आप लोग आंसर कर लिए होंगे, सही ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, न्यायालय का अवमानना सिविल या आपराधिक दोनों प्रकार के मामले में हो सकती है। देखिए उच्चतम जो आपका सुप्रीम कोर्ट है, न्यायिक समीक्षा का शक्ति उसके में निहित भी है, ठीक है, तो ये चीज जो है ध्यान रखेंगे, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या छह, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है, गलत बताना है। लोकटक झील मणिपुर में है, चिल्का ओडिशा में, सूरजताल उत्तराखंड में या पंचभद्रा झील राजस्थान में। देखिए एक बात है कि आपको यदि प्रश्न नहीं आ रहा है तो बुरा बात नहीं है, ठीक है, अभी नहीं आ रहा है, एग्जामिनेशन में यदि जो है आ, नहीं आता है तब प्रॉब्लम है, तभी नहीं आता है तो क्या करें, इसे सीख ले, याद कर ले, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जो आपका सही ऑप्शन क्या बन जाएगा, ऑप्शन सी, सूरजताल जो है उत्तराखंड में नहीं होगा, तो आखिर ये सूरजताल कहाँ पे है, तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में है। बाकी सब सही है, लोकटक झील मणिपुर में, चिल्का उड़ीसा में, पंचभद्रा जो है आपका राजस्थान में। अगला है आपका निम्नलिखित में कौन सा युग में सही सुमेलित है। एक तरफ जयमंडल आरक्षित क्षेत्र है और यूनेस्को के सूचीबद्ध वर्ष, कब यूनेस्को इसको सूचीबद्ध किया है, कब इसको शामिल किया गया है। सुंदरबन है, पंचमढ़ी है आपका, ग्रेट निकोबार है और नोकरेक है। इसमें कौन सही है ये बताना है। चलिए तो आप आंसर कर लिए होंगे। देखिए सुंदरबन है यहाँ पे, ये 2004 में नहीं, कब सूचीबद्ध किया गया था इसको, 2001 में, तो इस आपका सुंदरबन हो गया। बाकी पचमढ़ी, तो इसको 2000 में नहीं, पचमढ़ी को 2009 में शामिल किया गया। ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार को जो है 2013 में शामिल किया गया है। और लास्ट बचा यहाँ पे नोकरेक, तो इसको जो है आपको 2009 में ही शामिल किया गया, ये सही है यहाँ पे। इन सबको भी ध्यान रखेंगे थोड़ा एक नज़र में, सुंदरबन को 2001 में, पचमढ़ी को 2009 में और ग्रेट निकोबार को 2013 में।
निम्न में से कौन सा अरुणाचल प्रदेश की एक प्रमुख जाति नहीं है? ठीक है, इसमें जाति नहीं। अब देखिए इतना सारा टेस्ट करने के बाद आपको एक मोटा मोटा अंदाजा लग गया होगा ये प्रश्न कैसे बनाए जाते हैं। अब इसी के आधार पर अपना प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। देखिए तो अरुणाचल प्रदेश में यहाँ पे अबोर है, मिकिर है, कुकी है, डफला है। ठीक है, सही है। आप यहाँ पे जो भी लोग सी किए होंगे बिल्कुल सही है। ये कुकी जो है कहाँ की है? मणिपुर की है। ठीक है, मणिपुर। बाकी सब सही है, अबोर, मिकिर और डफला जो है ये अरुणाचल प्रदेश की जनजाति है। प्रश्न संख्या नौ देखते हैं, कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? देखिए केंद्र सरकार द्वारा स्थापित बोर्ड है, इनके स्थापना का वर्ष है। ठीक है, कुटीर उद्योग बोर्ड उन्नीस सौ अड़तालीस में, केंद्रीय सिल्क बोर्ड उन्नीस सौ उनचास में, अखिल भारतीय हथकरघा बोर्ड उन्नीस सौ तिरपन में, अखिल भारतीय खादी ग्राम उद्योग बोर्ड उन्नीस सौ चौवन में। अब ये भी एक फैक्चुअल सा प्रश्न है, आपको आता है तो कर सकते हैं, नहीं तो बिल्कुल इसमें कोई दूसरा तरीका है नहीं। तो चलिए आंसर आप लोग कर लिए होंगे। सही आंसर इसका, अच्छा देखिए कुटीर उद्योग बोर्ड जो है आपका, यहाँ पे क्या बताना था कौन सा सही नहीं है। देखिए ऑप्शन सी अखिल भारतीय हथकरघा बोर्ड, ये जो है 1950 में बना है, ना कि उन्नीस सौ तिरपन में। बाकी सब यहाँ पे देखिए कुटीर उद्योग उन्नीस सौ अड़तालीस में, सिल्क बोर्ड उन्नीस सौ उनचास, अखिल भारतीय खादी ग्रामोद्योग उन्नीस सौ चौवन में। कथनों पर विचार करना है और बताना है इसमें सही कौन सा है। नर्मदा नदी का उद्गम मैकाल पर्वत के अमरकंटक चोटी से होती है। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आप लोग आंसर करें। देखिए यहाँ पे सही जो लोग पहले टेस्ट लगा रहे होंगे बिल्कुल सही किए होंगे। यहाँ पे पहला ऑप्शन तो आपका क्या है, सही है। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल ही गलत है। ये नर्मदा नदी आपको कहाँ गिरती है? ये बंगाल की खाड़ी में नहीं, ये कहाँ पे आपको, ये अरब जो है, ठीक है, ये आपको अरब सागर में गिरती है। देखिए कुछ नदियाँ ऐसे तो देखेंगे आप, ये आपका पश्चिमी घाट हो गया, ये आपका पूर्वी घाट हो गया। जनरली देखेंगे तो ये पश्चिमी घाट ऊंचा है, ठीक है, पूर्वी घाट की अपेक्षा, फिर भी कुछ एक्सेप्शन है यहाँ पे, ठीक है। और आप लोगों को मैं पहले ही बता दिया था, एक साबरमती, एक नर्मदा और एक ताप्ती, ये सब कहाँ गिरता है आपको, तो ये अरब सागर में गिरता है। ये सब नदी आपको अरब सागर में गिरती है, जबकि मैक्सिमम नदी देखेंगे तो आपको ये बंगाल की खाड़ी में ही गिरती हुई दिखेगी। तो दूसरा स्टेटमेंट क्लियरली ही गलत था, ठीक है, तो ऐसे में ऑप्शन ए ही सही है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला यहाँ पे राज्यसभा धन विधेयक में संशोधन कर सकती है परंतु अस्वीकार नहीं। दूसरा, अनुदान मांग पे दोनों सदन में मतदान होता है, इसमें बताना है कि कौन सा आपको सही है।
बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देखिए, राज्यसभा धन विधेयक को संशोधन बिल्कुल ही नहीं कर सकती है, आपको पता ही है कि चौदह दिन के भीतर जो है धन विधेयक को अपनी सिफारिश सहित लोकसभा में लौटा देना होता है। लोकसभा जो है राज्यसभा के किसी सिफारिश को माने या ना माने वो स्वतंत्र होती है, ठीक है, वो चाहे तो माने या ना माने, ठीक है, तो बिल्कुल अस्वीकार करने का तो कोई प्रश्न ही नहीं बनता है। अनुदान मांग दोनों सदनों में मतदान होता है, तो ये भी जो है आपका क्या है, गलत है, तो दोनों ही गलत निकल गया, ऑप्शन डी बनेगा, ना तो एक ना ही दो, ठीक है, तो ये बात याद रखेंगे। अनुदान मांग जो है आखिर कहाँ रखा जाता है, तो लोकसभा में रखा जाएगा, ठीक है, और ये बात कहाँ, आर्टिकल एक सौ तेरह दो में लिखा हुआ है, ठीक है, अनुदान मांग जो है आपका लोकसभा में ही रखा जाएगा, मतदान करने का अधिकार होता है तो केवल लोकसभा में, राज्यसभा में ये बात जो है नहीं होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बारह। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के द्वारा राज्य कार्य के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए प्रभावी प्रावधान करता है? अनुच्छेद सोलह है, पंद्रह है, इकतालीस और तैंतालीस। भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के द्वारा राज्य कार्य के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए प्रभावी है? ठीक है, आंसर करें। देखिए सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन यहाँ पे सी, अनुच्छेद जो है इकतालीस। इकतालीस में उपबंधित है कि राज्य अपनी आर्थिक समर्थ और विकास की सीमा के भीतर काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार प्राप्त करने के प्रभावी उपबंध करेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के विचारार्थ विधेयक सुरक्षित रखना किसी देश के संविधान से लिया गया है? तो ये तो फैक्चुअल सा प्रश्न है और polity का पूरा शानदार रिवीजन आपको सात घंटे में कंप्लीट किया गया है, जाके आप रिवीजन कर सकते हैं। वो रिवीजन करने के बाद यदि आप रिवीजन कर लेते हैं फिर आपको कोई polity में जो है प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन बी, ठीक है, राज्यपाल के द्वारा जो है राष्ट्रपति के विचारार्थ विधेयक सुरक्षित रखना ही हम लोग कहाँ से, कनाडा के संविधान से लिए हैं। ऐसे तो कनाडा से और बातें ली गई हैं, जैसे संसदीय आपको प्रणाली सशक्त केंद्र की बात करें, अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास रहेंगी, ठीक है, राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति के विचार विधेयक वाली बात यही थी। बाकी देखिए यहाँ पे फ्रांस है, तो फ्रांस के संविधान से देखेंगे तो गणतंत्रात्मक शासन प्रणाली, ऑस्ट्रेलिया से आपको पता ही है कि प्रस्तावना की भाषा हो गई, समवर्ती सूची हो गई, केंद्र राज्य संबंध हो गया, शक्तियों का विभाजन। आयरलैंड से देखेंगे तो आपका जो है राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल हो गया, राज्यसभा में विभिन्न क्षेत्रों में मनोनीत सदस्य हो गए और नीति निर्देशक तत्व, ये सब आयरलैंड से है। तो अभी हम लोग polity का प्रश्न देख रहे हैं। देखिए संविधान के अनुच्छेद एक सौ तीस के अनुसार निर्वाचन में भ्रष्ट आचरण के कारण कोई सदस्य अनुच्छेद 103 के अनुसार, ठीक है, निर्वाचन में जो है भ्रष्ट आचरण के कारण कोई सदस्य सदन का सदस्य होने के लिए अनर्ह हो गया या नहीं, इस प्रश्न का विनिश्चय राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। तो ये निर्वाचन आयोग के सलाह पे किया जाता है या लोकसभा के अध्यक्ष के सलाह पे, उच्चतम न्यायालय के सलाह पे या राज्यसभा के अध्यक्ष। चलिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, निर्वाचन आयोग की सलाह पे किया जाता है ऐसा। कथन और कारण दिया गया है और यहाँ पूछा गया है कि राष्ट्रपति जो है धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस नहीं कर सकता है। दूसरा, धन विधेयक राष्ट्रपति के पूर्वानुमति से ही लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। इसमें कौन जो है सही है बताया, बताना है आपको। देखिए ये अच्छा प्रश्न है, आप लोग आंसर कर लिए होंगे। देखिए धन विधेयक की बात की गई है आर्टिकल 110, ठीक है, पहला स्टेटमेंट तो सही है, राष्ट्रपति धन विधेयक को पुनर्विचार के लिए वापस नहीं कर सकता है। धन विधेयक राष्ट्रपति के पूर्वानुमानित से ही लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। तो ऐसे ऑप्शन क्या बन जाएगा? ए, ए आर सही, आर ए का सही व्याख्या भी कर रहा है। अगला देखें, अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित जो है कथनों में से कौन सा एक प्रकलन समिति के संबंध में सही नहीं है। अब देखिए संसद से खूब सारा प्रश्न पूछा जाता है, तो ऐसे में यहाँ प्रश्न देखने को भी मिल रहा है आपके। इसमें लोकसभा के कुल 30 सदस्य होते हैं। लोकसभा में बजट पेश होने से पहले इसका गठन किया जाता है। मंत्रिपरिषद का कोई भी सदस्य इसमें शामिल नहीं किया जाता है। इसे अस्थायी मितव्ययिता समिति भी कहते हैं। इसमें क्या आप गलत ढूंढना है आपको, ठीक है। प्रकलन समिति ये तो संसद की अस्थायी समिति ही होती है, आप आंसर करें, ठीक है। देखिए यहाँ पे सही स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, लोकसभा में बजट पेश होने से पहले इसका गठन किया जाता है। ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है। इसका गठन जो है लोकसभा में ही किया जाता है, तो इसका गठन लोकसभा में बजट प्रस्तुत करने के बाद होता है, ठीक है, इस बात ध्यान रखें। बाकी तो इसमें 30 सदस्य ही होते हैं और वो भी लोकसभा के ही होते हैं। प्रकलन समिति में ये बात सही है। मंत्रिपरिषद का कोई सदस्य नहीं होता है, मितव्ययिता समिति भी इसको हम लोग बोलते हैं। अगला देखिए, राज्य जो है विधानमंडल निम्नलिखित में से कौन सी सूची पर कानून बना सकती है? ये राज्य का विधानमंडल की बात है, ठीक है। तो आसान सा प्रश्न है, समवर्ती सूची पे, राज्य सूची पे, अवशिष्ट सूची पे, ये भी दोनों पे। देखिए यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए राज्य सूची पे भी कानून बना सकती है, समवर्ती सूची पे भी बना सकती है, क्योंकि समवर्ती सूची दोनों का विषय होता है। संघ सूची तो केंद्र का हो गया और <clears throat> समवर्ती सूची में दोनों आ जाएंगे, ठीक है। तो समवर्ती सूची के विषय पे भी संसद द्वारा ऐसे कानून बनाया जाता है और राज्य विधानमंडल भी राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषय पर कानून बना सकती है, ध्यान रखेंगे। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 18। यहाँ पे ध्यान देंगे, प्रोटेम स्पीकर के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? अब आपको बताना है इनमें कौन सा सही है। नवनिर्वाचित लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्यों में से एक, एक को समानता प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है। प्रोटेम स्पीकर नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाता है। इसका आंसर करें।
देखिए आप लोग आंसर कर लिए होंगे। देखिए बिल्कुल ही प्रोटेम स्पीकर के बारे में यहाँ पूछा गया था। तो नवनिर्वाचित लोकसभा का कोई वरिष्ठतम सदस्य ही चुना जाता है प्रोटेम स्पीकर के रूप में, शपथ दिलवाने के लिए चुना जाता है। तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, बहुत ही आसान सा प्रश्न था, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न संख्या 19। देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है, किस प्रख्यात जो है न्यायविद और संवैधानिक विशेषज्ञों ने प्रस्तावना का संविधान का परिचय पत्र कहा है? एन जो है पालिकावाला, बी एन राव, के एम मुंशी या ग्रेनविल जो है आस्टिन, किसके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया? तो बिल्कुल फैक्चुअल सा प्रश्न है, ठीक है। देखिए आंसर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए बनेगा, एन जो है पालकीवाला, एन पालकीवाला के द्वारा ये बोला गया आपको कि प्रस्तावना जो है संविधान का परिचय पत्र है। यहाँ परिचय पत्र दिया क्या है, जब भी परिचय पत्र लिखे आप एन पालकीवाला ही टिक करेंगे, ठीक है। और उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसको यहाँ बनाया गया था? तो बी एन राय को जो है, बी एन राव को बनाया गया था, प्रस्तावना का प्रारूप तैयार किया गया था, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय को अभिलेख न्यायालय घोषित करता है? ये प्रश्न शायद रिपीट हो रहा है, एक टेस्ट में इसको हम किए थे। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, अनुच्छेद एक सौ उनतीस। एक सौ उनतीस जो लोग किए हैं बिल्कुल सही है। अभिलेख न्यायालय बताता है, यानी जो भी वहाँ पे कार्रवाई वगैरह की जाती है उसको जो है लिखित रूप भी दिया जाता है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या निम्नलिखित में से किस देश से अधिक है? जापान, पाकिस्तान है, ब्राजील, इंडोनेशिया। नीचे दिए कोड के सहायता से आपको आंसर करना है। देखिए आप लोग आंसर दिख रहा होगा। देखिए किससे अधिक है? तो एक तो जापान से अधिक है ही, आप लोग आंसर कर लिए होंगे। और साथ साथ देखेंगे तो ये इंडोनेशिया, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे क्या बनेगा आपका? सी बनेगा, ठीक है। 2011 का ही डाटा हमारे पास है अभी, अभी लेटेस्ट तो डाटा कोई आया नहीं है। तो इसमें देखेंगे तो उत्तर प्रदेश अप्रॉक्स 20 के करीब में है, यानी 19 करोड़ अंठानवे लाख करीब में है। और भारत की जनसंख्या का लगभग सोलह दशमलव पाँच जीरो प्रतिशत उत्तर प्रदेश का जनसंख्या है, ठीक है। डाटा में अगर ध्यान रखना चाहते हैं तो 19 करोड़ जो है अंठानवे लाख आपको बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस ये डाटा में संख्या है। और ऐसे में देखेंगे तो विश्व का पांचवा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राष्ट्र होता है, अगर यदि राष्ट्र होता तो, ठीक है, विश्व का पांचवा सबसे बड़ा जो है चीन तो है, लेकिन अभी भारत आ गया है, ठीक है। तभी लेटेस्ट में देखेंगे तो भारत हो गया, फिर आपका चीन हो गया, ठीक है, इसके बाद अमेरिका, इंडोनेशिया और इसके बाद ही आ जाएगा। तो इसमें क्या पूछा गया था आपका, उत्तर प्रदेश निम्नलिखित से किस देशों से अधिक है पूछा गया है। तो यहाँ पे आंसर आपका क्या बन जाता है, देखिए ये थोड़ा सा यहाँ पे रॉन्ग हो गया है। आंसर हो जाएगा जापान, पाकिस्तान और ब्राजील, इंडोनेशिया नहीं होगा, ठीक है, इंडोनेशिया तो इससे ऊपर है, इंडोनेशिया की जनसंख्या ज़्यादा है, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका, ठीक है। ध्यान रखेंगे भारत, चीन, ठीक है, अमेरिका और इंडोनेशिया के बाद आपका उत्तर प्रदेश आ जाएगा पांचवें नंबर पे। ये तीन देश का नाम याद रखेंगे तो बाकी सारे देश से जनसंख्या ज़्यादा ही होगा ऑटोमेटिक, ठीक है। केवल जो है भारत हो गया, चीन और अमेरिका और इंडोनेशिया। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधनों को आरोही क्रम में सजाना है, ठीक है। बाकी उत्तर प्रदेश से स्पेशल थोड़ा मैप के माध्यम से आपको बताया गया है, जाकर उसको देख लेंगे, आपको वो जो है अच्छा लगेगा और आपका मैप के माध्यम से पूरा यूपी आप स्पेशल कंप्लीट कर लेंगे। देखिए सिंचाई के लिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा सिंचाई किससे किया जाता है, तो देखिए नहर से तो सबसे ज़्यादा होता नहीं, तो ऑप्शन एलिमिनेट आप कर सकते थे, आप लोग आंसर कर लिए होंगे। बाकी देखिए नलकूप तो होगा, तो ये तीनों में नलकूप ही है, ठीक है। तो नलकूप के बाद आखिर किससे, तो नहरों से, तो ऑप्शन यहाँ पे क्या बनेगा, सी। देखिए तो सबसे ज़्यादा नलकूप से सिंचाई किया जाता है, फिर नहर से, फिर तालाब, कुएं और अन्य जो है साधन से। इसको थोड़ा सीक्वेंस को याद रखेंगे, आजकल ऐसे ऐसे प्रश्न बनाए जा रहे हैं। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा आधुनिक उत्तर प्रदेश में स्थित महाजनपद है। देखिए महाजनपद आपको पता ही है, सोलह महाजनपद है टोटल, ठीक है। उसमें आधुनिक उत्तर प्रदेश में कौन कौन है ये बताना है। देखिए कौशल, सूरसेन है, पंचाल और वत्स, ठीक है। देखिए उत्तर प्रदेश में अगर देखेंगे तो आठ महाजनपद स्थित था सोलह में से, ठीक है। सबसे मजबूत जो है आपका मगध महाजनपद था। तो सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी, ठीक है। कौशल भी हो जाएगा, सूरसेन, पंचाल और वत्स, सारे लोग सही किए होंगे। मैं से एक बार नाम सुनेंगे, कुरु हो गया आपका, पंचाल, काशी, कौशल, सूरसेन, चेदी, वत्स और मल, ये आठ जो है महाजनपद कहाँ पे, उत्तर प्रदेश में। सबसे ज़्यादा महाजनपद उत्तर प्रदेश में ही थे। उत्तर प्रदेश में जमींदारी उन्मूलन कानून 1950 लागू हुआ था। कब ये लागू हुआ था, ठीक है, एक जुलाई 1950 को, एक जनवरी 1956 को, या एक जुलाई उन्नीस सौ बावन को, या एक जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन को। तो यहाँ पे ये लागू होना पूछा है, ध्यान देंगे, ठीक है, आप लोग आंसर कर लिए होंगे। एक जुलाई उन्नीस सौ बावन को लागू किया गया था ये, ठीक है। देखिए पचास में तो कानून ही आया तो उससे बाद ही लागू होगा, जाहिर सा बात है। अगला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में हुए सम्मेलन में कौन सा ही सम्मिलित नहीं है, ठीक है। कांग्रेस का जितना अधिवेशन हुआ है, यहाँ से प्रश्न देखिए बनते हैं। लखनऊ अधिवेशन रमेश चंद्र दत्त, इलाहाबाद का अधिवेशन उन्नीस सौ दस का विलियम बेडनबर्ग, लखनऊ उन्नीस सौ सोलह जवाहरलाल नेहरू, बनारस उन्नीस सौ पाँच गोपाल कृष्ण गोखले। देखिए उन्नीस सौ सोलह लखनऊ, यही क्या हो जाएगा आपको, गलत हो जाएगा, ठीक है। उन्नीस सौ सोलह का लखनऊ अधिवेशन अंबिका चरण मजुमदार, ठीक है, जो है अंबिका चरण मजुमदार के द्वारा, तो ये ऐसे में गलत हो जाएगा। बाकी सब यहाँ पर ठीक ठाक ही है।
अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें बताना है कि सही कौन सा है। मध्य प्रदेश के तीन तरफ से घिरा उत्तर प्रदेश एकमात्र जिला ललितपुर है। तो देखिए जो मैपिंग कराया है वहाँ पे बिल्कुल डिटेल में एक एक चीज़ बताया गया आपको, ठीक है। इसके बाद देखें उत्तर प्रदेश की सीमा से लगा सबसे छोटा सीमा वाला राज्य हिमाचल प्रदेश है। सही कथन का इसमें चयन करना है। देखिए तो मध्य प्रदेश के तीन तरफ से घिरा हुआ उत्तर प्रदेश का एकमात्र जो है ललितपुर है, ये तो सही है आपका, ठीक है, आप लोग सही आंसर कर लिए होंगे। उत्तर प्रदेश की सीमा से लगा सबसे छोटी सीमा वाला राज्य हिमाचल ही है, बिल्कुल। ये दोनों डाटा आपको बताया गया था। स्पेशली जो है पूरे यूपी के मैप को बहुत अच्छे से बताया गया है, आप जाके एक बार देखिए उसे, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न संख्या छब्बीस हो गया। अगला देखिए, स्वतंत्र भारत के निम्न प्रधानमंत्रियों में से किसका निर्वाचन क्षेत्र उत्तर प्रदेश से रहा है? चंद्रशेखर हैं, नरेंद्र मोदी है, बीपी सिंह है, चौधरी चरण सिंह, लाल बहादुर शास्त्री। तो ये भी अच्छा सा प्रश्न है, ठीक है, आप लोग आंसर इसका कर ही लेंगे। और सही आंसर इसका क्या बन जाएगा? ऑप्शन डी, ठीक है, चंद्रशेखर हो जाए चाहे बीपी सिंह, लाल बहादुर शास्त्री, चौधरी चरण, ये सारे जो है आप देखेंगे तो अभी हाल फिलहाल ये वाराणसी से नरेंद्र मोदी, ठीक है, आते हैं। अगला देखें, उत्तर प्रदेश की ये डिस्ट्रिक्ट परियोजना का शुभारंभ हुआ था, तो ये कब हुआ था? यहाँ पे दो हज़ार पाँच है, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार नौ, दो हज़ार, ठीक है, आंसर करें इसका। देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, दो हज़ार नौ। जो भी लोग किए हैं बिल्कुल फैक्चुअल सा प्रश्न था। ई डिस्ट्रिक्ट परियोजना दो हज़ार नौ में शुरू हुआ था, ठीक है। मिड डे मील परियोजना उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है, और एक जिला एक उत्पाद योजना दो हज़ार अठारह से आपको शुरू हुआ है। यहाँ पे सही सुमेलित कौन सा नहीं है ये बताना है। एक तरफ नेतृत्व करता है, दूसरे तरफ स्थान है, ठीक है, ये अच्छा प्रश्न है, आंसर करें। देवी सिंह मथुरा से, कदम सिंह जो है मेरठ से, मौलवी लियाकत अली फैजाबाद, तात्या टोपे, ये जो आपका अठारह सौ सत्तावन वाला क्रांति हुआ था इसी से रिलेटेड प्रश्न पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा आपका, ठीक है। मौलवी अहमद उल्ला जो है ये फैजाबाद, ठीक है, फैजाबाद से मौलवी लियाकत अली नहीं थे, ठीक है, तो मौलवी अहमदुल्ला थे, बाकी सब ठीक ठाक है। उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता? देखिए मैप वाला तो अब जाके आप वीडियो देख ही लें, ठीक है, कोई आपसे प्रश्न गलती नहीं होगा। लखीमपुर है, शाहजहांपुर, पीलीभीत या महाराजगंज। तो सही आंसर आपका यहाँ पे क्या बनेगा? ऑप्शन बी शाहजहांपुर, ठीक है। उत्तर प्रदेश का जो है सात जनपद नेपाल से सीमा साझा करता है आपको, और देखेंगे तो उसमें महाराजगंज आ जाएगा, सिद्धार्थनगर, श्रावस्ती आ जाएगा, बलरामपुर, बहराइच, पीलीभीत, ठीक है, लखीमपुर खीरी।
उत्तर प्रदेश में स्थापित आयोग है और गठन का वर्ष है, ये कब कब हुआ है देखिए। तो राज्य सूचना आयोग 2005 में बना, राज्य महिला आयोग 2013 में, राज्य मानव अधिकार आयोग 2002 में, उपरोक्त सभी। ठीक है, सही आंसर अगर देखेंगे तो यहाँ पे सारा ही सही है, ऑप्शन डी जो लोग की है वो सारे लोग का सही है। अगला देखिए कथन और कारण दिया गया है और बताना इसमें कौन सा, बाकी ऑप्शन वैसे ही है जैसे मैं बताया, लेकिन बार बार मैं बोलता हूँ एक बार एग्जाम में ऑप्शन एक बार देख लेंगे। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, 24 जनवरी 2018 को जो है प्रथम उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया। वर्ष 1950 में 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत से बदलकर उत्तर प्रदेश कर दिया गया। इसमें पूछा गया कौन सा सही है। देखिए तो आप लोग सही किए होंगे। पहला प्रश्न बिल्कुल सही है, 24 जनवरी 2018 को प्रथम उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया था। ठीक है, यूपी स्पेशल करंट अफेयर भी कुछ कराया गया था, वहाँ ये सब बात बताया गया था। 1950 में 24 जनवरी को प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत से बदलकर उत्तर प्रदेश भी कर दिया गया, ये भी सही है। तो दोनों ही सही है, इसका एक्सप्लेनेशन भी है। तो ऐसे में यहाँ पे ऑप्शन आप लोग ये कर लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या बत्तीस, बत्तीस हो गया, ये तैंतीस। निम्नलिखित में से किस वर्ष जो है राज्य सरकार द्वारा आपको राज्य भाषा अधिनियम पारित करके उर्दू को उत्तर प्रदेश का द्वितीय राजभाषा घोषित कर दिया गया? ठीक है, ये कब किया गया? नवासी में, उन्नीस सौ नवासी, निन्यानवे है, दो हज़ार एक, उन्नीस सौ बयानवे। ठीक है, आप लोग सही आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, उन्नीस सौ नवासी। उन्नीस सौ नवासी में जो है आपका उर्दू को उत्तर प्रदेश का द्वितीय राजभाषा घोषित कर दिया गया। निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद के तराई क्षेत्र में निवास करती है? थारू है, वोक्सा, पहरिया और बैगा। तो देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, थारू। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद के तराई क्षेत्र में देखने को मिलती है। ठीक है, अगला है आपका उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही एक जिला एक उत्पाद योजना द्वारा किस प्रकार का उद्योग का विकास संभव हो पाएगा? एक जिला एक उत्पाद, छोटे उद्योग का या मध्यम या परंपरागत है या उपरोक्त सभी। तो ये सभी के लिए ही है। और अभी मैं थोड़ी देर पहले बताया एक जिला एक उत्पाद योजना कब आया, तो ये 2018 से, इसको भी ध्यान में रखेंगे। ठीक है, 2018 से, और इस सभी के लिए हो जाएगा, जो भी लोग डी की है सही है। छोटे उद्योग हो गया, मध्यम हो गया, परंपरागत उद्योग हो गया। तो कब आया था ये? 24 जनवरी 2018 को। निम्नलिखित भूकंपीय तरंगों में से कौन सा एक सिर्फ ठोस माध्यम में चल सकता है? अच्छा प्रश्न है, बहुत ही बेसिक सा प्रश्न है। ठीक है, यहाँ पे पी तरंग है, एस है, एल है या पी और एस दोनों है, तो केवल ठोस में पूछा गया है यहाँ पे, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बी। ठीक है, अनुप्रस्थ तरंग होता है और ये प्रकाश तरंग के भांति ही चलता है, केवल ठोस में चल सकता है, केवल ठोस में। ठीक है, एस वेव। तो इसका जो है पृथ्वी के इंटरनल स्ट्रक्चर अध्ययन के लिए भी इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। 90 डिग्री पूर्वी कटक स्थित है, कहाँ पे है? हिंद महासागर में, पूर्वी प्रशांत महासागर में, पश्चिमी प्रशांत महासागर में, अटलांटिक महासागर में।
नब्बे डिग्री पूर्वी पूछा गया है तो आप लोग बिल्कुल आसानी से आंसर इसका कर लिए होंगे। सही आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। ठीक है, हिंद महासागर में, हिंद महासागर में देखेंगे तो अंडमान निकोबार के दक्षिण में नब्बे डिग्री पूर्वी देशांतर होगा। ठीक है, और ये कटक के बारे में पूछा गया है। ठीक है, तो जो रिज होता है उसी के बारे में पूछा गया था। तो ये लगभग जो है इसका लंबाई पाँच हज़ार किलोमीटर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? गलत ढूंढना है। एक तरफ नदियां है, एक तरफ उद्गम का स्रोत है। डेन्यूब जो है black forest blue Nile Victoria झील से निकलती है। मिसिसिपी जो है आपका ईटा जो है सका झील से, और यांगसी आपका तिब्बत के पठार से। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन जो है बी। ब्लू नील का उद्गम स्रोत आपका इथोपिया में आपका ताना झील है, ना कि विक्टोरिया झील। तो ये गलत हो जाएगा, बाकी सब ठीक ही है यहाँ पर। अगला देखते हैं, एक एक प्रश्न आप लोग करते रहें। कथन कारण दिया गया है यहाँ पे, पूछा गया है कौन सा आपको सही है। हरमटन पवन को जो है डॉक्टर विंड भी कहते हैं। ये अफ्रीका के पश्चिमी तट पर आर्द्र और शुष्क वायु में शुष्कता लाकर मौसम को स्वास्थ्यप्रद बनाती है। दोनों ही सही है तो ऑप्शन ए ही बनेगा आपका यहाँ पे। निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए और सही कथन को चुनिए। पृथ्वी से परिवर्तित ऊष्मा को भौमिक विकिरण कहा जाता है। भौमिक विकिरण दीर्घ तरंग वाला होता है। सही कथन यहाँ पे बताना है कौन सा होगा। देखिए आप आंसर कर लिए होंगे। सही आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन सी, परिवर्तित ऊष्मा को भौमिक विकिरण कहा जाता है। ठीक है, जो हीट रिफ्लेक्ट होता है अर्थ से, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? टेरेस्ट्रियल जो है रेडिएशन ही बोलते हैं। तो पहला सही है। भौमिक विकिरण दीर्घ तरंग वाला होता है, ये भी बात सही है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। जनजाति है और उनका निवास स्थान है, तो बिल्कुल ही याद करने वाला प्रश्न है ये। बुशमैन जो है कलाहारी मरुस्थल में, पिग्मी जो है कांगो में, बद्दू जो है सहारा मरुस्थल में। तो यहाँ पे यदि आंसर देखेंगे तो यहाँ पे सही देखना है, सारा ही यहाँ पे सही है। तो एक दो तीन सारा ही सही दिख रहा है। जो लोग ये यहाँ पे ऑप्शन डी कर लेंगे आप लोग, ऑप्शन डी ही बिल्कुल सही होगा। दक्षिणी जो है अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्र में समुद्री पंक्षियों से पक्षियों से प्राप्त खाद को क्या कहा जाता है? यहाँ पे ग्वांको है, ग्वानो, चाको या एंटकियासो। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ग्वानो। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्र में जो है इसको ग्वानो कहा जाता है। अभी ग्वांको कहाँ बोला जाता है? जो पक्षियों से प्राप्त जो है खाद होता है। ये अर्जेंटीना के पशुपालक। और एंट ये एक और दिया है एंटीसिया, ये दक्षिणी अमेरिका में विशाल पशु फॉर्म को कहा जाता है। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 43, निम्नलिखित में से कौन सा एक मध्य अमेरिकी देश नहीं है? इसमें पूछा गया है मध्य अमेरिकी देश कौन नहीं है। निरांकोगुआ है, गुआना है, अल सल्वाडोर है, बेलीज है।
तो यहाँ पे देखिए सही आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन बी गुआना। मध्य अमेरिकी में पूछा गया था कौन नहीं है, बाकी यहाँ पे सब मध्य अमेरिका में आपको देखने को मिलेगा। ऐसे ये गुआना जो है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अगला देखिए यहाँ पे सही सुमेलित कौन नहीं है ये बताना है। एक तरफ वन्य जीव संरक्षण अधिनियम है और ये पूछा है उन्नीस सौ बहत्तर में, वन जो है संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी में, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है उन्नीस सौ छियासी है, और नेक्स्ट है जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार में। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी बनेगा। ठीक है, जैव विविधता जो है आपका अधिनियम ये कब, तो ये आपको दो हज़ार में। ठीक है, तो ये दो हज़ार में दिया है तो गलत है, गलत ही चुनना था। जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो में आया था। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित घास के मैदान में कौन सा युग में एक वर्ग से संबंधित है? कंपोज जो है डाउन्स है, स्टेपी सवाना, सवाना जो है पेरिज है, कंपोज सवाना। फैक्चुअल सा प्रश्न है, इसमें जो है सही हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, कंपोज और सवाना जो है उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है। ठीक है, बाकी यहाँ पे देखें स्टेपीज हो गया, आपको प्रेरीज हो गया, डाउन्स हो गया, ये सब शीतोष्ण कटिबंधीय है, जबकि कंपोज और सवाना कैसा है, उष्णकटिबंधीय, इसलिए ये जो है सब में अलग होगा, इसलिए डी ही ऑप्शन होगा। इंद्रावती, प्राणहिता और मंजरा किसकी सहायक नदियां हैं? गोदावरी है, कृष्ण है, महानदी या नर्मदा। सही आंसर क्या बनेगा आपका, ऑप्शन ए। ठीक है, आप लोग किए होंगे आसानी से। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है ये गोदावरी नदी, महाराष्ट्र के नासिक जिले के पश्चिमी तट में त्र्यंबक नामक जगह से निकलती है। और इंद्रावती की बात करें, मंजरा हो गया, ये प्राणहिता सब इसी की सहायक नदी है। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान स्थित है, आखिर कहाँ है? ये राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में, गुंटूर आंध्र प्रदेश में, कोयम्बतूर या मैंगलोर कर्नाटक में। देखिए बिल्कुल फैक्चुअल सा प्रश्न है, ये कहाँ पे? राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान। भारतीय मानक समय की याम्योत्तर रेखा निम्नलिखित में से किन किन राज्यों से गुजरती है? नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर यहाँ पे चुनना है। ये मानक जो है समय रेखा, तो ये मैं आपको बताया था पहले भी, एक्सप्लेन करके आपको दिखाया भी था। ठीक है, आप लोग आंसर करिए इसका। मानक समय रेखा भारत का है कितना? तो बयासी डिग्री आपको तीस मिनट है पूर्वी देशांतर। ठीक है, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, ये देखिए पांच राज्य से गुजरता है। उत्तर प्रदेश से तो गुजरता ही है, ठीक है, मध्य प्रदेश भी हो जाएगा, ये भी सही है। ठीक है, छत्तीसगढ़ भी यहाँ पे सही है आपका, आंध्र प्रदेश भी सही होगा और उड़ीसा भी, ठीक है, और तेलंगाना भी। तो यहाँ पे अगर देखें तो नहीं, तेलंगाना इसमें नहीं आएगा, ठीक है, पांच राज्य से होकर गुजरेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, इसको कर लेंगे। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ठीक है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रश्न 49, इसमें बताना है कौन सा ही सुमेलित नहीं है। एक तरफ पर्वत पठार है, एक तरफ उसकी सर्वोच्च चोटी है, ठीक है। अरावली जो है गुरु शिखर, मतलब अरावली की जो है सर्वोच्च चोटी गुरु शिखर है। मैकाल की अमरकंटक, सतपुड़ा इसकी जो है धूपगढ़ और नीलगिरी इसकी अन्नामोडी। तो ये भी फैक्चुअल सा प्रश्न है। सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। देखिए अरावली की जो है गुरु शिखर ही सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, सबको पता ही है, ये डिस्कस भी किए थे। मैकाल, अमरकंटक, सतपुड़ा, धूपगढ़ हो जाएगा। नीलगिरी, नीलगिरी पहाड़ी जो है तमिलनाडु में देखने को मिलता है, केरल और कर्नाटक राज्य में फैला हुआ है और इसका सबसे ऊंचा चोटी जो है दोदा बेटा है, ठीक है, और इसकी ऊंचाई लगभग दो हज़ार छः सौ आपको संतावन मीटर है। तो ये गलत था, इसमें भी असत्य ढूंढना है आपको। जेट विमानों द्वारा उत्सर्जित होने वाली नाइट्रोजन ऑक्साइड के कारण ओजोन परत में छिद्र की समस्या उत्पन्न होती है। ओजोन परत में छेद होने का प्रमुख कारक क्लोरीन है। इसमें बताना है कौन सा सही नहीं है, ठीक है। देखिए जेट विमान से जो उत्सर्जित होने वाली नाइट्रोजन ऑक्साइड होती है उसके कारण ओजोन परत छिद्र की समस्या यानी ओजोन परत का लेयर जो है थोड़ा पतला होता है। ये बात क्या है, सही आप लोग आंसर किए होंगे। और छेद का कारण जो है क्लोरीन भी है, ये भी सही है। तो यहाँ पे तो गलत पूछा गया है, तो ऐसे में ऑप्शन तो आप लोग कर ही लेंगे। ऑप्शन क्या बनेगा, डी। कथन कारण दिया गया है यहाँ पे और पूछा गया कौन सा सही होगा। देखिए पहला है यहाँ पे आई यू सी एन की रेड डाटा बुक यह बताती है कि कौन सा वन्य जीव खतरनाक स्तर पे है जिसका संरक्षण आवश्यक है, पहला है। दूसरा, मानव की संख्या में अनियंत्रित वृद्धि ने खाद्य श्रृंखला को प्रतिकूल रूप से प्रभावित किया है। अब देखिए यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट ही सही है, लेकिन पहला से दूसरा का कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो ऐसे में ऑप्शन आप बी ही किए होंगे, ठीक है। द फ्यूचर वी वांट नामक मसौदा निम्नलिखित में से किस सम्मेलन में दिया गया था? द फ्यूचर वी वांट नामक मसौदा, ठीक है, फैक्चुअल प्रश्न है ये। क्वार्टो सम्मेलन में जोहान्सबर्ग का शिखर है, रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन में या नूसा दुआ सम्मेलन में? ठीक है, सही आंसर क्या बनेगा इसका, ऑप्शन सी, रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन में जो है यहाँ पे जो आयोजित किया था वहीं पे इस सम्मेलन में द फ्यूचर वी वांट मसौदा जो है प्रस्तुत किया गया था। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या तिरपन, भारत में राष्ट्रीय जीन बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ पंचानवे या बयानवे? ये भी फैक्चुअल सा प्रश्न है, आंसर आप लोग कर लिए होंगे, ऑप्शन बी ही होगा उन्नीस सौ छियानवे। दिल्ली में किया गया था जीन बैंक जैव विविधता संरक्षित करने के लिए।
तो राष्ट्रीय जीन बैंक कहाँ पे? उन्नीस सौ छियानवे में दिल्ली में। पर्यावरणीय निष्पादन सूचकांक जारी किया जाता है किनके द्वारा? ठीक है, तो ये बताना है, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा, यूएनईपी के द्वारा, आईपीसी के द्वारा या एफएओ के द्वारा। यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ये विश्व आर्थिक मंच तैयार करता है आपका पर्यावरण निष्पादन सूचकांक। अगला देखते हैं, और देखिए करंट अफेयर यदि आपको रेडी करना है तो यहाँ पे घटना चक्र का जो वार्षिकी मैगजीन आता है उसका करंट अफेयर अभी हाल फिलहाल नहीं बताया गया है, वो अपडेटेड मैगजीन है बीस अगस्त तक, तो उसे भी आप कर लेंगे। और बाकी अभी एक दो महीना का इधर रेडी कर लेते हैं तो आपका करंट अफेयर भी कंप्लीट हो जाता है। और जहाँ से आप पढ़ रहे हैं वो पढ़ते रहें, वो एक बेहतरीन सा मैगजीन है और बेहतरीन जानकारी दी गई है, डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, फैक्चुअल प्लस कंसेप्चुअल जानकारी, तो चाहे तो आप जाके देख सकते हैं। देखिए प्राचीन रचना है और रचनाकार है। यहाँ क्या पूछा गया है, सुमेलित करना है। चलिए ऑप्शन तो आपको दिख नहीं रहा होगा। अब देखिए इसको आप लोग आंसर करें। अष्टाध्यायी है, महाभाष्य है, प्रबंध चिंतामणि है, परिशिष्ट पर्व है। देखिए इसमें आपको जो भी पता है उसको सबसे पहले करें। देखिए अष्टाध्यायी है, अब, अब सभी को पता है, ठीक है, आंसर आप लोग कर लिए होंगे। ये पाणिनि के द्वारा ही रचे गया है, तो एक का तो तीन होगा, लेकिन एक का तीन सारे में है, ठीक है। आगे महाभाष्य जो है ये किसका है, पतंजलि का है, तो चार हो जाएगा। प्रबंध चिंतामणि, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तीन और चार, तीन चार अभी भी ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में दिख रहा है, तो बी सी तो एलिमिनेट हम लोग कर दिए। अब जो है ऑप्शन ए डी में देखना है कौन सा होगा। तो नेक्स्ट है आपका प्रबंध चिंतामणि, तो ये मेरुतुंग के द्वारा और परिशिष्ट पर हेमचंद्र के द्वारा, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या छब्बीस। तो हिस्ट्री का कुछ प्रश्न है। नवाब सिराजुद्दौला के विरुद्ध प्राथमिक दौर के षड्यंत्र में कौन शामिल नहीं था? ठीक है, तो सिराज से जो युद्ध हुआ था आपका पलासी होते एक तरह से षड्यंत्र ही था, युद्ध नहीं था। तो इसमें पूछा गया है कि कौन शामिल नहीं था, कृष्णचंद्र, जगत सेठ, मीर कासिम या अमीर चंद्र। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, बाकी ये लोग तो शामिल ही थे। ठीक है, सारे लोग मिलकर सिराज को जो है बेच डाले थे, ये युद्ध नहीं हुआ था एक। निम्न युगों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ स्तूप है, एक तरफ खोज करता है। सांची का स्तूप जनरल टाइकर के द्वारा, नागार्जुन कुंड स्तूप जो है लंगट स्टन के द्वारा, भरतू का स्तूप जनरल कनिंघम के द्वारा, अमरावती स्तूप एडवर्ड बेकर के द्वारा। कौन जो है सुमेलित नहीं है बताना था, तो ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, अमरावती स्तूप जो हो जाएगा, इसका खोज कर्नल मैकेंजी के द्वारा किया गया था। अगला देखते हैं अट्ठावन। निम्नलिखित में से किस राष्ट्रकूट शासक ने जीन सेन एवं महावीराचार्य को अपने दरबार में प्रश्रय प्रदान किया था? कृष्ण तृतीय ने, दंती दुर्ग ने, अमोघ वर्ष ने या ध्रुव धारा वर्ष ने?
देखिए इसका आंसर आप लोग किए होंगे सही ऑप्शन ऑप्शन सी है मगो अमोघ वर्ष। राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष जैन धर्मानुयायी थे, ठीक है, जीन सेन, ठीक है, तो इन्हीं के जो है दरबार में थे ये। इस एक उपनिषद में चारों आश्रम का उल्लेख मिलता है, जवाला उपनिषद है, छांदोग्य है, कठोप उपनिषद या मुंडका उपनिषद। देखिए तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, आप लोग सही किए होंगे जवाला उपनिषद, ठीक है। इसमें जो है आपको चार आश्रम का उल्लेख किया गया है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। निम्न जो हड़प्पाकालीन नदियाँ तथा उनके किनारे बसे नगरों के युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? राखीगढ़ी घग्गर नदी किनारे, आलमगीरपुर हिंडन, बनावली सरस्वती, रोपण भोगवा। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे, अपना आंसर किए होंगे ऑप्शन डी, रोपण जो है आपको सतलज नदी के किनारे अवस्थित है, ठीक है। बाकी सब यहाँ ठीक था। छह सरस्वती नदी तो विलुप्त हो चुकी है, अभी इसका अस्तित्व है नहीं, ठीक है। आ, अगला है कि मजम उल बहरीन किस मुगल शासक की मूल रचना है? मज उल बहरीन हुमायूं है, औरंगजेब है, दारा शिकोह या फर्रुखसियर। सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी दारा शिकोह। दारा शिकोह के बारे में देखेंगे तो शाहजहाँ का जो है मुमताज महल, मुमताज महल और शाहजहाँ का पुत्र था, ठीक है। लेनपुल उसे लघु अकबर का भी संज्ञा दिया था और मजमुल बहरीन इसी का एक रचना था। निम्नलिखित में से कौन सा एक फिरोज शाह तुगलक से संबंधित नहीं है? लोक निर्माण विभाग का स्थापना किया गया था, सिंचाई कर लगाया गया इनके द्वारा, सैनिकों को नगद वेतन देना प्रारंभ किया गया, ब्राह्मणों पर जजिया कर। इसमें पूछा गया कौन नहीं है। देखिए सैनिकों को नगद वेतन देना जो है फिरोज शाह तुगलक से संबंधित आपको बिल्कुल नहीं है। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा प्रारंभ किया गया था ये, ठीक है। ये प्रारंभ की बात पूछी गई थी तो ये गलत है, बाकी सब सही है। सिंचाई कर लगाया गया था, लोक निर्माण विभाग की स्थापना किया गया था, ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया गया था इनके द्वारा। किस सूफी संत को अनल हक, मैं सत्य ईश्वर हूँ की घोषणा करने के कारण मृत्युदंड दिया गया था? रबिया है, अल गजाली, मंसूर बिन हलाज, अबुल हस अल हुजावरी। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C Mansur bin Hallaj. Next देखते हैं प्रश्न संख्या 64, किस मध्यकालीन शासक ने वुलर झील की एक कृत्रिम द्वीप जैना लंका का निर्माण कराया? सिकंदर शाह है, जैनुल अबिदीन है, मुल्ला जान है, जलाउद्दीन मोहम्मद। तो आप आंसर कर लिए होंगे, आप सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी जैनुल अबिदीन। जैना लंका कृत्रिम द्वीप बनवाया गया।
अगला है कथन और कारण, और इसमें बताना है कौन सा सही होगा। भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में जाति प्रथा को कमजोर करने की महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। राष्ट्रीय आंदोलन उन तमाम संस्थाओं का विरोधी था जो भारतीय जनता को बांट कर रखती थी। ठीक है, आप लोग आंसर कर लेंगे। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पे यही बनेगा, दोनों ही सही है, इसका एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। भीमराव अंबेडकर के द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र मूक नायक किस भाषा में जो है था? अंग्रेजी, बंगला, हिंदी या मराठी? ये मूक नायक जो है 1920 में प्रकाशित होता था। आप लोग सही आंसर किए होंगे, ऑप्शन डी ही सही होगा, मराठी में ये प्रकाशित होता है। निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए, बताइए सही कथन कौन है। अंग्रेज डच के बाद भारत आए। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना डच कंपनी के पूर्व हो चुकी थी। अच्छा प्रश्न है, आंसर करें। देखिए अंग्रेज डच के बाद ही आए थे, सबसे पहले तो आपको पुर्तगाली, फिर आए थे आपको डच। ठीक है, तो पुर्तगाली के बाद डच आए, फिर अंग्रेज, फिर डेनिश, फिर फ्रांसीसी आए थे लास्ट में। ये तो सही है। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना डच इंडिया कंपनी के पूर्व हो चुकी थी, ये भी सही है, तो यहाँ पे सी हो जाएगा। ठीक है, डच की कंपनी का स्थापना 1602 में होता है, जबकि ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में ही स्थापित हुई थी। 68 देखते हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से किस वायसराय के समय सर रिचर्ड स्टेची की अध्यक्षता में प्रथम अकाल आयोग का गठन किया गया था? ठीक है, अकाल आयोग जो है लॉर्ड लिटन के समय रिपन या एल्गिन या कैनिन। देखिए सही आंसर आपका क्या बन जाएगा, आप लोग आंसर किए होंगे लिटन के समय। ठीक है, एसटीसी आयोग की अध्यक्षता में प्रथम अकाल आयोग का गठन किया गया था। 1880 में इसका स्थापना किया गया था। उद्देश्य क्या था? सरकार की अकाल और राहत संबंधित नीति निर्धारित करना। 1960 में सेवा सदन की स्थापना किनके द्वारा किया गया था? बहराम जी मलाबारी हैं, एस एस बंगाली, राधाकांत देव या हृदयनाथ कुंजरू। ठीक है, सही आंसर क्या बन जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन ए, बहराम जी मालाबारी। इन्हीं के द्वारा सेवा सदन जो है बनाया गया था 1908 में। 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन पर आरंभ किया गया। इस आंदोलन से असंतुष्ट होकर निम्नलिखित में से किन नेताओं ने कांग्रेस छोड़ दिया था? बिपिन चंद्र पाल, एनी बेसेंट, मोहम्मद अली जिन्ना या उपरोक्त सभी। 1920 में असहयोग शुरू किया गया था, आपको पता ही है। काफ़ी लोग असंतुष्ट थे, चाहे बिपिन चंद्र पाल की बात किया जाए, बेसेंट है, जिन्ना है। ठीक है, तो आप लोग आंसर कर लिए होंगे, ऑप्शन डी ही होगा। और ये जो आंदोलन शुरू हुआ 1 अगस्त 1920, समाप्त कब होता है आपको? तो 1922 में चौरी चौरा घटना के बाद। अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अधिवेशन 1936 में किसकी अध्यक्षता में जो है प्रारंभ किया गया? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, स्वामी सहजानंद है, एनजी रंगा, पट्टाभि सीतारामैया, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन ए हो जाएगा स्वामी सहजानंद। निम्नलिखित घटनाओं विचार कीजिए तथा उनको कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। साइमन कमीशन का गठन, पूना पैक्ट, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, जालियांवाला बाग का हत्याकांड। अच्छा, तो इसको सीक्वेंस लगाना है, सीक्वेंस लगाएं इसे।
देखिए साइमन कमीशन की गठन की अगर बात करें तो ये तो 1927 में इसका गठन हुआ था। पूना पैक्ट जो है देखेंगे तो ये जो है आपका 1932 में। दूसरा गोलमेज सम्मेलन ये भी 1932 ही था। गोलमेज सम्मेलन दूसरा 1931 था, पहला 30 था, तीसरा 1932 था। जालियांवाला बाग हत्याकांड सभी को पता ही 1919। अब सीक्वेंस तो लगा ही लिए होंगे। सबसे पहले इसमें चार हो जाएगा, ठीक है, जालियांवाला बाग हत्याकांड। इसके बाद जो हो जाएगा आपका एक, नेक्स्ट होगा आपका तीन और दो, चार एक तीन दो, बी जो भी किया है सारे लोग का सही आंसर होगा। 73 देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। एक तरफ पुस्तक है, एक तरफ लेखक है, ठीक है। देखिए bunch of old letters Jawaharlal Nehru के द्वारा, लाइफ डिवाइन अरविंद घोष के द्वारा, इंडियन फिलोसफी अलेक्जेंडर डफ के द्वारा, the riddles in Hinduism B R Ambedkar के द्वारा। इसमें गलत ढूंढना है, आप लोग सही किए होंगे। ऑप्शन सी इंडियन फिलोसफी ये जो है राधा कृष्णन के द्वारा था, ठीक है। अलेक्जेंडर डफ का पुस्तक जो था वो इंडिया एंड इंडियन मिशन था। बाकी bunch of old letters Nehru का ही, लाइफ डिवाइन आपको अरविंद घोष का ही था, और the riddles in Hinduism B R Ambedkar का था। निम्नलिखित में से किस नेता ने मार्ले मिंटो सुधार 1909 को तैयार करने में विशेष भूमिका निभाई थी? दादा भाई नौरोजी हैं, गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी या रविन्द्रनाथ टैगोर। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन बी गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। जो 1909 का मार्ले मिंटो सुधार था इसमें इनका भूमिका रहा था। ये 1906 में ही इंग्लैंड पहुंच गए थे और इनका काफ़ी ज़्यादा भूमिका देखने को मिला था, ठीक है। मार्ले मिंटो सुधार का एक जो है बड़ा बात, इसमें जो है सबसे पहले मुसलमानों के लिए जो है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा एक जो है सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ सिद्धांत है, एक तरफ प्रतिपादन है, ठीक। व्यय कर जो है आपको N Kaldor, zero base budgeting Peter Fair के द्वारा, क्षति पूरक राजकीय सिद्धांत एल्डाफ वैगनर के द्वारा और टोबिन टैक्स जेम्स टोबिन के द्वारा। तो यहाँ पे देखें गलत पूछा गया, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्षतिपूरक राजकीय सिद्धांत जो है ये आपको ये जर्ज जो है मेनार्ड कीन्स के द्वारा दिया गया था, बाकी सब यहाँ ठीक है। 77 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मौद्रिक नीति के मात्रात्मक उपकरण नहीं है? नगद आरक्षण आरक्षित अनुपात जो सीआरआर होता है आपका cash reserve ratio, repo rate हो गया, प्राथमिक क्षेत्र ऋणदान और खुले बाजार की क्रियाएं। इसमें मौद्रिक नीति का मात्रात्मक उपकरण कौन नहीं है ये पूछा गया है।
ठीक है, यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी पीएसएल। चलिए आगे देखते हैं। वसूली और अधिप्राप्ति मूल्य न्यूनतम समर्थन मूल्य से क्या होता है? कम होता है हमेशा, अधिक होता है, सदैव बराबर होता है, बराबर या उससे अधिक हो सकता है किंतु कम नहीं हो सकता है। वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य, ठीक है, अच्छा प्रश्न देखिए, थोड़ा सा कंसेप्चुअल प्रश्न है। यहाँ पे ऑप्शन क्या बनेगा? डी, बराबर या उससे अधिक हो सकता है, कम नहीं हो सकता है। देखिए बाजार में जब अनाज के दाम गिर जाता है तो सरकार जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य, आपको पता ही है, किसानों का अनाज खरीद के और उनके हितों को क्या करता है, रक्षा करता है। एमएसपी वगैरह जैसे कुछ सीमित ही राज्यों में है, आपको पंजाब हरियाणा वगैरह में आपको देखने को मिलता है। और देखेंगे कि वसूली या अधिप्राप्ति मूल्य कौन सा मूल्य होता है, तो इसमें जिसकी घोषणा सरकार जो है रबी और खरीफ के समय करती है, इसका वसूली और अधिप्राप्ति मूल्य का, और इस मूल्य पर सरकार अनाज खरीदती है। वसूली मूल्य की घोषणा बुआई के बाद और कटाई के समय की जाती है जनरली। एमएसपी के बराबर होता है, उससे अधिक हो सकता है, कम कभी नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये जो है एमएसपी न्यूनतम समर्थन मूल्य से कभी कम नहीं हो सकता है, ये बात ध्यान रखेंगे। किसी देश की अर्थव्यवस्था की विकासमान स्थिति में जीडीपी के किस क्षेत्र का योगदान निश्चित रूप से बढ़ेगा? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, देखिए यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी, तृतीयक क्षेत्र। विकासमान स्थिति जब हो तब, ठीक है, तो जब मान लीजिए कंट्री ग्रो कर रहा है तो कंट्रीब्यूशन किसका ज़्यादा होगा? ठीक है, सर्विस सेक्टर का। ठीक है, पोषणीय उपभोग तथा उत्पादन का संबंध किस एसडीजी से है? एसडीजी में सत्रह गोल है टोटल। ठीक है, तो इसी में पूछा गया है, तो ये जो हो जाएगा आपका एसडीजी नंबर ट्वेल्व। मुद्रा स्कीम का प्रारंभ कब, किस वर्ष हुआ था? फैक्चुअल सा प्रश्न है, और 2014 में, 15, 16 या 17 में, तो ये हो जाएगा 2015 में। और इसमें देखेंगे तो तीन श्रेणी में आपको लोन दिया जाता था, एक शिशु जिसमें पचास हज़ार तक, फिर किशोर पचास हज़ार से पाँच लाख तक, और तरुण पाँच लाख से पाँच लाख, पाँच लाख से लेके दस लाख तक। अखिलेश रंजन कमेटी का संबंध किससे है? पर्यावरण विनाश से है, राज्यपाल की भूमिका से, डायरेक्ट टैक्स कोड से, किसानों में आत्महत्या की समस्या से। सही आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी, डायरेक्ट टैक्स कोड से। ठीक है, अखिलेश रंजन कमेटी 2017 में पुराने आयकर कानून के स्थान पर डायरेक्ट टैक्स कोड प्रस्तावित करने के लिए किया गया था और ये अपना रिपोर्ट 2019 में से सौंपी थी। सही सुमेलित नहीं है, एक तरफ संगठन है, एक तरफ स्थापना का वर्ष है। आईडीबीआई जो उन्नीस सौ चौंसठ में, आईडीएफसीआई जो उन्नीस सौ आपका अड़तालीस में, आईडीएफसी ये उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे में है, आईडी आईसीआईसीआई उन्नीस सौ पंचानवे, इसमें गलत बताना है। देखिए यहाँ पे गलत कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। आईसीआईसी का स्थापना उन्नीस सौ पचपन में हुआ था।
बैंकिंग के संदर्भ में लैब क्या होता है? तो ये जो है बजट में प्रयोग किया गया था। लार्ज एरिया बैंक है, लोकल एरिया है, लेजर अकाउंट बैंक है, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, लोकल एरिया आपका बैंक, एल ए बी। ये उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में घोषित किया गया था, ठीक है। ये शब्द बर्गसन मापदंड संबंधित है किससे? श्रम अर्थशास्त्र। देखिए इकोनॉमिक का यहाँ पर थोड़ा वेटेज ज़्यादा दिख रहा है, वैसे आर वी आर में इकोनॉमिक का वेटेज अगर देखेंगे तो मैक्सिमम जो है सात से आठ प्रश्न, अगर खूब ज़्यादा होगा तो दस प्रश्न, इससे ज़्यादा देखने को आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे पूछा गया बर्गसन मापदंड संबंधित है श्रम अर्थशास्त्र से, कल्याण अर्थशास्त्र से, विकास अर्थशास्त्र से, अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्र से। सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन आपका बी, कल्याण अर्थशास्त्र से। चलिए एट्टी फाइव देखते हैं। पूछा गया है ऋण की सीमाएं में परिवर्तन करना साख नियंत्रण की कौन सी रीति के प्रयोग द्वारा संभव है? गुणात्मक साख नियंत्रण, परिणात्मक साख हो गया, खुले बाजार की क्रिया, इनमें से कोई नहीं। रिजर्व बैंक तो ये काम करती है, आपको पता है। आंसर आप लोग कर लिए होंगे, ऑप्शन ए ही हो जाएगा, गुणात्मक साख निरंतर। इस पर विचार करना है और बताना है कि भारत के कोर सेक्टर में किसको शामिल नहीं किया जाता है। कोयला उर्वरक है आपका, रसायन है, रिफाइनरी है, कच्चा तेल और सीमेंट है। इसमें किसको कोर सेक्टर में नहीं रखा जाता है? अब यदि आपको पता है भारत में जो आठ ही कोर सेक्टर में जनरली देखने को मिलता है, चाहे कोयला हो गया, कच्चा तेल हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, रिफाइनरी हो गया, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट, विद्युत। तो इसमें अगर देखेंगे तो क्लियरली आपको दिख रहा होगा ऑप्शन डी, कच्चा तेल और सीमेंट। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका? ये तो कच्चा तेल तो काउंट होता है, रसायन नहीं होता है, रसायन, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा डी, केवल दो, ठीक है। बाकी आठों कोर सेक्टर का नाम याद रखेंगे। कोल हो गया आपका, क्रूड ऑयल हो गया, नेचुरल गैस हो गया, रिफाइनरी प्रोडक्ट जितने आते हैं, फर्टिलाइजर्स हो गया आपका, स्टील हो गया, सीमेंट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ठीक है। तो कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी, ठीक है, उर्वरक हो गया, इस्पात, सीमेंट, इसमें रसायन जो है सम्मिलित नहीं होता है। निम्नलिखित पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा इसमें उपरोक्त में से कौन सा रूपांतरित तने का उदाहरण है। अदरक, लिली, हल्दी, प्याज। तो देखिए सारा ही आपको रूपांतरित तने का उदाहरण, तो ऑप्शन डी ही होगा। निम्नलिखित पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा इसमें सही सुमेलित है। थैलाफाइड एस्पाइगोरा, ब्रायोफाइड मास, टेरिफोइडा फन। तो आंसर आप लोग कर लिए होंगे, सही ऑप्शन डी हो जाएगा, सारा ही सही है यहाँ पे। निम्नलिखित युग्म में से कौन सा सही सुमेलित है? माइटोकॉन्ड्रिया का खोज अल्टमैन के द्वारा, प्रोटीन की फैक्ट्री, प्रोटीन की फैक्ट्री आपको राइबोसोम, केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन, तो इसमें बताना है कौन सा सही है। देखिए आप लोग आंसर कर लेंगे, ऑप्शन डी ही होगा। माइटोकॉन्ड्रिया का खोज जो है अल्टमैन के द्वारा ही किया गया था अठारह सौ छियासी में। और आपको पता है माइटोकॉन्ड्रिया को जो है पावर हाउस ऑफ सेल बोला जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री राइबोसोम को बताया गया था, ठीक है, तो ये राइबोसोम को ही प्रोटीन का फैक्ट्री बताया गया। और केंद्रक का खोज जो है रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा, ठीक है, ये भी सही है। सेल का खोज जो है कौन किया है ये आप लोग कमेंट में लिखेंगे, ठीक है। प्रश्न संख्या नब्बे देखते हैं। देखिए पूछा गया है बाजार में ई एन ओ के नाम पे बिकने वाला एंटासिड होता है, जो इनो लेते हैं, इसमें आखिर जनरली क्या होता है? मैग्नीशियम एल्वा, फियान, zinc oxide, cuprous oxide. Eno को बिकने वाला जो एंटा एसिड होता है इसमें क्या होता है आपका? मैग्नीशियम एल्वा होता है, और ये क्या करता है आपका क्षारीय होता है, ठीक है, तो न्यूट्रलाइज कर देता है एसिडिटी को, ठीक है। एसिड और बेस दोनों मिलेगा तो न्यूट्रल ही बन जाएगा। निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी उत्पन्न होती है एक प्रोटोजोआ के द्वारा, कवक के द्वारा, शैवाल के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए, प्रोटोजोआ के द्वारा। निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस बीमारी प्रोटोजोआ से ही उत्पन्न होता है, एक परजीवी होता है, सीसी मक्खी के शरीर में आश्रय लेता है। अगला देखिए, सीटी स्कैन या कॉम्प्यूटेड जो है टोमोग्राफी एक्सरे परीक्षण कौन सी किरणें प्रयोग में लाई जाती है? प्रश्रव्य है, एक्सरे है, और रक्त है या दृश्य है? सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पे बी, एक्सरे, ठीक है। सीटी स्कैन में हम लोग एक्सरे किरण का जनरली जो है इस्तेमाल करते हैं। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कास्टिक सोडा का यहाँ पे रासायनिक नाम सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। एप्सम साल्ट मैग्नीशियम, नीला थोथा copper sulphate, washing powder sodium bicarbonate. सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, वॉशिंग पाउडर आपका सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। यहाँ सही नहीं पूछा गया था, वॉशिंग पाउडर जो होता है सोडियम कार्बोनेट होता है, ठीक है। बाकी नीला थोथा कॉपर सल्फेट के हम लोग नाम से जानते ही हैं, ठीक है। और ये मैग्नीशियम सल्फेट, कास्टिक सोडा, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। किस एक को समांतर रूप से टेफ्लॉन के नाम से जाना जाता है? इसमें पॉलीवाइल क्लोराइड है, क्लोरोप्रीन है, पॉलीटोफ्लोरोएथिलीन है, पॉलीप्रोपाइथिलीन है, प्रोपलाइन है, ठीक है, पॉलीप्रोपलाइन, ठीक है। आंसर करें। टेफ्लॉन के नाम से हम लोग जनरली किसको जानते हैं? तो ये पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन को, ठीक है। और इसका उपयोग जनरली देखेंगे तो कढ़ाई वगैरह के निर्माण में हम लोग देखने को मिलते हैं। मानव के संपूर्ण शरीर या अंगों के असमानता या विकृति का पूर्ण सही पता लगाने हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? ठीक है, अब मैग्नेटिक जो है रेजोनेंस इमेजिंग का, ऑटो एनालाइजर का, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम का, इनमें से कोई नहीं। मानव संपूर्ण शरीर का जो है आपको असमानता या विकरण विकृति के पूर्णतः सही पता लगाने के लिए मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है, ये हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है, यानी एम आर आई, ठीक है, एम आर आई आप सब सुने होंगे।
मैग्नेटिक जो है रिजोनेंस जो है इमेजिंग। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से सही सुमेलित कौन सा नहीं है, इसमें बता दीजिए। ठीक है, तो एक तरफ संस्थान है देखिए सेंट्रल लेप्रोसी इंस्टीट्यूट आगरा में, राष्ट्रीय मानसिक विकलांगता हैदराबाद में, उच्च रक्षण पशु रोग भोपाल में, राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान नई दिल्ली में। ये दृष्टिहीन संस्थान तो देहरादून में है, तो ये तो गलत हो गया आपका। ठीक है, अगला निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, इसका आंसर करें। कलाई की अस्थि कार्पलस, उपस्थित के चारों ओर पाई जाने वाली झिल्ली कार्डिरम, पसलियों को आपस में जोड़ने वाला अस्थि स्टम, सही सुमेलित कौन सा है? तो यहाँ पे देखेंगे अगर तो सारा ही सही सुमेलित नहीं है पूछा गया ना यहाँ पे। ठीक है, तो ये ऑप्शन बी हो जाएगा आपका, उपस्थित चारों ओर पाई जाने वाली झिल्ली कार्डियम। ठीक है, ये आपका गलत हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य यकृत द्वारा नहीं किया जाता है? लीवर का फंक्शन कौन सा नहीं होता है? हेपरिन नामक प्रोटीन उत्पादन करना, फाइब्रोजिन नामक प्रोटीन का उत्पादन करना, शरीर के ताप को बनाए रखना या वसाओं का एम्बुलेंसीकरण करना। ऐसे लीवर का तो देखेंगे तो 400 प्लस फंक्शन होता है बॉडी में अपने। ठीक है, यहाँ पे सही हो जाएगा वसाओं का एम्बुलेंसीकरण करना। ठीक है, तो बाकी सब यहाँ सही है। हेपरिन नामक प्रोटीन उत्पादन करता है, फाइब्रोजिन नामक प्रोटीन भी शरीर के ताप को भी बनाए रखता है। ठीक है, अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक जठर रस में नहीं पाया जाता है? रेनिन है, पेप्सिन है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है या ट्रिप्सिन है। ठीक है, देखिए जठर रस में कौन सा नहीं पाया जाता है? अच्छा प्रश्न आंसर करें। गैस्ट्रिक जूस जो आपका स्टोमच में निकलता है, डाइजेस्टिव जूस भी इसको बोलते हैं, ट्रिप्सिन नहीं होता है इसमें। ठीक है, बाकी जो है इसमें देखें तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो गया आपका, रेनिन हो गया, पेप्सिन हो गया। ठीक है, ट्रिप्सिन जो है आपको इसमें नहीं आता है। निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है बताना है। जीन अनुवांशिक क्रिया के मूल इकाई होती है या आरएनए में पाया जाता है? केवल एक है, दो। आंसर करें इसका। देखिए जीन अनुवांशिक क्रिया का मूल इकाई है, पहला दिया हुआ है और इसमें सत्य ढूंढना है, ये आरएनए में पाया जाता है। देखिए पहला तो यहाँ पे आपको सही है, लेकिन आरएनए में पाया जाता है, ये आपको गलत हो गया। डीएनए का छोटा खंड है, तो ऐसे में ऑप्शन बी ही बनेगा, केवल दो।
प्रश्न संख्या 101 देखते हैं। ये मैथमेटिक्स का प्रश्न है आपका। रवि ने पूरब की ओर चलना प्रारंभ किया, एक किलोमीटर चलने के उपरांत वो दक्षिण की ओर मुड़ जाता है, फिर पाँच किलोमीटर चलता है, फिर पुनः पूरब की ओर मुड़ता है, फिर दो किलोमीटर चलता है, अंतिम बार वह उत्तर की ओर मुड़ता है, फिर नौ किलोमीटर चलता है। ठीक है, चलिए इसको तो सॉल्व भी करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे दिया है तो बार बार मैं बताया हूँ डायरेक्शन के लिए, तो डायरेक्शन बनाना ही पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या करें आप लोग, डायरेक्शन तो बना ही ले। देखिए यहाँ पे ये आपका ईस्ट हो गया, ये वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग इस पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। रवि ने पूरब की ओर चलना प्रारंभ किया, एक किलोमीटर चलने के उपरांत पहले एक किलोमीटर पूरब की ओर चला देते हैं। चलिए एक किलोमीटर आ गया ये पूरब की ओर। इसके बाद एक किलोमीटर हो गया, वो दक्षिण की ओर मुड़ जाता है। चलिए तो ये दक्षिण यही हो जाएगा, दक्षिण यहाँ से आपका ये डायरेक्शन हुआ और पाँच किलोमीटर चलता है तो ये पाँच किलोमीटर आ गया। ठीक है, नेक्स्ट दिया आपको पुनः वह पूरब की ओर मुड़ता है, यानी पूरब की ओर फिर से मुड़ेगा और पूरब की ओर मुड़ के वो कितना दो किलोमीटर चलता है, दो किलोमीटर चल दिया। अंतिम बार वो उत्तर की ओर मुड़ता है और उत्तर की ओर मुड़ के नौ किलोमीटर चलता है, तो पाँच तो यहाँ से यहाँ हो गया और बाकी चार ऊपर और चलेगा तो यहाँ तक आ गया। ये पूछा है कि प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पे है, तो आप बता सकते हैं यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इनिशियल इसका जो है ये पॉइंट रहा था और ये इसका फाइनल पॉइंट है। ठीक है, तो बता सकते हैं आप बिल्कुल यहाँ से यहाँ जो है टोटल अगर ध्यान देंगे तो ये नौ किलोमीटर है, पाँच तो ये हो गया तो ये चार किलोमीटर ही होगा। ठीक है, और ये आपको निकालना है। ठीक, ये आपको पता ही है, अभी आपको पता है। तो यहाँ पे राइट एंगल ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है और आप बता सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो ये देखिए तो ये तीन है आपको और ये चार है। ठीक है, तो बस रूट अंडर जो है तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, ये सोलह और नौ पच्चीस यानी पाँच, पाँच किलोमीटर हो जाएगा। डायरेक्शन अगर आपसे पूछा जाता तो इसमें डायरेक्शन भी लिखा रहता तो आप क्या बताते, नॉर्थ ईस्ट बताते हैं। पाँच किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट यानी आपका उत्तर पूरब हो जाता। अगला प्रश्न देखिए, और इस तरह का बहुत सारा प्रश्न हम लोग हल कर लिए हैं, तो अब तो आप लोग सॉल्व कर रहे हो, मेरे साथ पैरेलली आप लोग सॉल्व करेंगे। किसी निश्चित कूट भाषा में वन फाइव सेवन एट नाइन को एक्स टी जेड एल और फोर थ्री फोर सिक्स को एन पी एस यू के रूप में लिखा गया है। उसी कूट में टू थ्री फाइव, अब ऐसा प्रश्न बहुत आसान होता है, ये आप लोग कर लिए होंगे आंसर अभी तक तो। ठीक है, देखिए यहाँ पे फाइव ही डिजिट है और फाइव कोड भी है। यहाँ पे टू थ्री फाइव यहाँ लिखते हैं, टू हो गया थ्री फाइव फोर नाइन। तो देखिए यहाँ पे टू अगर ध्यान देंगे तो टू कोड यहाँ पे दिख रहा है क्या कहीं, टू तो इसमें दिख नहीं रहा है। ठीक है, बाकी देखें थ्री, थ्री दिख रहा है और थ्री के लिए क्या इस्तेमाल हुआ है, पी। तो चलिए थ्री के लिए पी तो होगा। ठीक, नेक्स्ट देखेंगे तो फोर, थ्री के बाद फाइव है और फाइव के लिए कोड क्या है यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है टी, टी, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं तो इसमें है टू थ्री हो गया, फाइव हो गया, फोर, फोर के लिए जो इस्तेमाल हुआ है वो हुआ है एन या एस, ठीक है। तो अगर ध्यान देंगे तो यहाँ पे थ्री फाइव हो गया, ठीक है, सही है। ये फोर के लिए जो है अगर कोड देखें हम लोग तो फोर के लिए यहाँ पे एन भी और एस भी, तो यहाँ पे जो है नहीं तो एन नहीं तो एस, दोनों में से कोई नहीं, ठीक है। और नेक्स्ट है नाइन, और नाइन के लिए कोड इस्तेमाल हुआ है एल, तो नाइन के लिए एल इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए ऑप्शन थोड़ा सा मैच करेंगे, बाकी एक और इसमें काम करना होगा, आंसर हो जाएगा। देखिए अब यहाँ पे पी टी आ रहा है, तब देखिए पी टी तो यहाँ दिख नहीं रहा है, यहाँ दिख नहीं रहा है, तो ये दोनों तो ऐसे एलिमिनेट हो गया। अब ए और सी में कोई आंसर होगा, पी टी दिख गया। अब यहाँ पे देखें तो एन एस है और लास्ट में तो एल है, ठीक है, दोनों एल है, और इसमें जो है यू है नहीं तो एस है, जबकि यहाँ पे देख रहे हैं एन या एस, यही प्रयोग होगा। तो आप क्लियरली जो कर पाएंगे यहाँ पे एस ही होगा, यू तो आ नहीं रहा है, एन या एस में कोई रहता तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। ये आसान सा प्रश्न था। अगला देखते हैं प्रश्न चिन्ह के स्थान पे कौन सा संख्या आएगा, ठीक है, यहाँ पे आपको बताना है। देखिए यहाँ पे सात है, अब सात से अठारह में देखेंगे तो सात में दो से मल्टीप्लाई करते हैं चौदह आएगा, प्लस चार ऐड कर दीजिए, दो से मल्टीप्लाई कीजिए चार ऐड कीजिए अठारह, अठारह में क्या करते हैं दो से मल्टीप्लाई करते हैं प्लस चार ऐड करते हैं, हाँ चालीस आ जाता है, ठीक है। चालीस में दो से मल्टीप्लाई करते हैं प्लस चार ऐड करते हैं तो चालीस दूना अस्सी चौरासी, चौरासी हो गया। अब देखिए आगे ये सही है कि नहीं, चौरासी में दो से मल्टीप्लाई करें चार दूना आठ हो गया, आठ दूना सोलह और इसमें चार ऐड करें बहत्तर आ गया, बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। यदि आप एक से सौ तक सभी संख्या लिखते हैं तो कितनी बार तीन लिखते हैं। अब देखिए इसका तरीका तो है कि आपको एक से सौ तक लिखना होगा, ठीक है, और उसमें देखना होगा तीन कितने बार आ रहा है। तो देखिए एक दो तो होगा नहीं, सबसे पहले तीन आएगा तीन में ही, तीन के बाद फिर तीन दोबारा कब रिपीट होगा आपका, तो दस तक तो नहीं होगा, ग्यारह बारह तेरह आएगा फिर, ठीक है। तेरह के बाद तीन कब आएगा तो तेईस, इसके बाद तीन आएगा तीस में, फिर आपका कंटिन्यू आएगा इकतीस से लेके इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, इसके बाद आपका पैंतीस हो गया, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, अब चालीस नहीं होगा, फिर आपका forty one, forty two, forty three, ठीक है, आपका तैंतालीस हो जाएगा। तैंतालीस के बाद जो है सीधे तीन आएगा तिरपन में, ठीक है। तिरपन के बाद देखेंगे तो आपका तिरसठ, फिर तिहत्तर, फिर तिरासी, फिर आपका तिरानवे। अब यहाँ पे बताइए तीन कितना बार आ रहा है, ये पूछा गया है ना, कितनी बार तीन लिखते हैं आप बता सकते हैं। तो देखिए काउंट कर लीजिए यहाँ से, एक बार तीन हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तैंतीस में दो बार, नौ दस ग्यारह, ये हो गया आपका बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा बीस बार। इस तरह का कोई प्रश्न आए तो आपको अब इसका कोई ट्रिक वगैरह होता नहीं है, ठीक है, जनरली। अगला देखिए, निम्नलिखित जो है श्रृंखला में से सही विकल्प द्वारा पूर्ण कीजिए इसको। तो यहाँ पे देखिए तीन दो छः आठ अठारह चालीस है, यहाँ बताना है क्या आएगा। देखिए यहाँ पे दिख रहा है तीन और छः, तीन दूना छः हो गया, दो से मल्टीप्लाई किए, छः में तीन से अगर मल्टीप्लाई करते हैं अठारह आता है, तो अठारह में आपको क्या करना होगा, चार से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी बहत्तर यहाँ पे आएगा। ठीक है, अब नीचे अगर आपको एक और अगर लिखना होता है यहाँ पे तो क्या करते हैं, दो में चार से देखिए मल्टीप्लाई करने पे आठ आ रहा है, आठ में पाँच से करने पे चालीस, तो चालीस में छः से करने पे चार छक दो सौ चालीस आता। ठीक है, अगर नेक्स्ट वाला लिखना रहता तो आपका दो सौ चालीस आंसर है, लेकिन आपको जस्ट इसके नेक्स्ट वाला ही लिखना है तो सेवेंटी टू हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी ही बनेगा। आगे देखिए, पिता की आयु उसके पुत्र की आयु के योग से दोगुना है, बीस वर्ष बाद पिता की आयु दोनों पुत्र की आयु के योग के बराबर हो जाएगा पिता के वर्तमान आयु। बस यहाँ पे इक्वेशन लिखना है, आप आंसर कर लेंगे, मुश्किल नहीं है, ऐसा प्रश्न हम लोग पिछले लेक्चर में किए थे। तो देखिए यहाँ पे पिता की आयु उसके दोनों पुत्र के आयु के योग से दोगुना है, तो दोनों पुत्र का आयु हम लोग एज्यूम कर ले अगर एक्स, ठीक है, तो पिता का आयु दोगुना है तो पिता का वर्तमान आयु कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा। चलिए पिता का हो गया दो एक्स, ये तो हम लोग अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ही लिखे। बीस वर्ष बाद स्थिति क्या होगा, दोनों बच्चों का आयु क्या हो जाएगा बीस वर्ष बाद, तो एक बच्चे का तो बीस वर्ष बढ़ेगा, दोनों बच्चे का कितना बढ़ जाएगा आपका टोटल चालीस वर्ष, तो बीस वर्ष बाद तो हो जाएगा एक्स प्लस चालीस दोनों बच्चे का, कोई दिक्कत नहीं। तो बीस वर्ष बाद पिता का आयु कितना हो जाएगा, तो ये दो एक्स तो अभी है, अब बीस वर्ष बाद दो एक्स प्लस बीस हो जाएगा, अभी तक कोई डाउट नहीं होगा। अब प्रश्न में क्या कह रहा है कि बीस वर्ष बाद पिता की आयु दोनों पुत्र के आयु के योग के बराबर है, बस अब यहाँ इक्वेशन बता रहा है, तो टू एक्स प्लस बीस इक्वल टू क्या बोल रहा है, एक्स प्लस चालीस, यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हैं, कोई मुश्किल बात नहीं है। दो एक्स है, एक्स है, तो यहाँ पे एक्स हो जाएगा इक्वल टू बीस, एक्स का वैल्यू बीस आ गया। यहाँ पूछा क्या है आपसे, पिता का वर्तमान आयु, तो पिता का वर्तमान आयु क्या हो जाएगा टू एक्स, तो टू एक्स यानी दो में बीस से मल्टीप्लाई करेंगे चालीस, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नीचे दिए गए सार्थक शब्द को व्यवस्थित कीजिए, मतलब एक क्रम में होना चाहिए, कुछ उसका जो है सीक्वेंस बनना चाहिए। प्रस्तुति है, संतुति, आगमन, चर्चा या परिचय। तो सबसे पहले तो आपका इसमें जो है सर्वप्रथम आगमन ही होगा, तो आगमन तो तीन, तीन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आगमन के बाद जो है आपका ये परिचय हो जाएगा, और परिचय के बाद जनरली क्या होगा आपका प्रस्तुति हो जाएगा। प्रस्तुति के बाद आपका ये बन जाएगा चर्चा, और नेक्स्ट हो जाएगा आपका संतुति। तीन पाँच एक चार दो ऑप्शन ए में हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, उसे चुनिए जो अन्य तीन से भिन्न है। अब देखना है अन्य तीन से अलग कौन सा है इसमें, इसमें देखना पड़ेगा। तीन सौ अंठानवे है, पाँच सौ उनासी, आठ सौ पचासी और छः सौ छियानवे, ठीक। तो इसमें क्या बनेगा आपका, देखिए ये थ्री नाइन एट है, थ्री नाइन प्लस एट ये क्या हो जाएगा, नौ तीन बारह, बारह आठ बीस, ये बीस बन जाएगा, ठीक। अब इसको आप किसी तरीके से चेक कर सकते हैं। ये सात पाँच बारह और बारह नौ कितना होता है आपका, नौ दो इक्कीस हो जाएगा ये, ये नौ छः पंद्रह छः इक्कीस हो जाएगा ये, ये देखिए आठ आठ सोलह सोलह पाँच इक्कीस, ये देखिए ये तीनों का ऐड इक्कीस इक्कीस आ रहा है, जबकि इसका बीस आ रहा है, तो अलग यही हो जाएगा, सिंपल सा बात है, एक सौ आठ का ये। अगला देखते हैं, निम्नलिखित समूहों में से कौन सा इसमें नहीं है, ये बताना है। आँख, कान, दांत और ठुड्डी, मतलब इनसे भिन्न कौन है, आप इजीली बता सकते हैं। देखिए आँख, कान, दांत, आँख तो हम लोग देखने के लिए, कान सुनने के लिए, दांत जो है चबाने के लिए, ठुड्डी जो है इस तरह का कोई काम वगैरह करता नहीं है, तो ऑप्शन डी ही बनेगा। अब नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पे आपका, ए बी से अमीर है। पिछली बार जो है चौदह प्रश्न शायद आपको पूछा गया था आर ओ आर ओ में मैथ और रीजनिंग से, ठीक है, जो लेटेस्ट एग्जाम हुआ था। तो ऐसे यहाँ पे भी दस बारह प्रश्न जो है आपको रहते ही हैं उसी फॉर्मेट में। ए बी से अमीर है, ठीक है, सी ए से अमीर है, डी सी से अमीर है, ई सबसे ज़्यादा अमीर है। अगर सभी को क्रम में बैठाया जाए तो किसका स्थान मध्य में होगा, चलिए तो इसको तो लिखना होगा। सबसे पहले दिया है कि ए बी से अमीर है, ए बी से अमीर है तो यानी बी से ज़्यादा हो जाएगा ये। सी ए से अमीर है यानी सी ए से भी ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। डी सी से अमीर है, डी जो है सी से अमीर है, तो चलिए डी जो है सी से अमीर हो गया। और ई सबसे अधिक अमीर है, तो ई सबसे अधिक अमीर है तो सबसे ज़्यादा ई हो जाएगा। देखिए हम लोग सीक्वेंस लिख लिए। अब आ, मध्य में कौन हो जाएगा, तो क्लियरली दिख रहा है कि सी ही होगा, ठीक है, तो सी जो है ऑप्शन डी में है, ठीक, क्लियर है। चलिए आसान सा प्रश्न था। अगला देखें, अगला दिया है आपको कि यदि किसी माह का चौथा दिन शनिवार है तो उसी माह का छब्बीसवां दिन से पाँच दिन पहले कौन सा दिन होगा, ठीक है। देखिए अब किसी माह का चौथा दिन कौन सा है आपका, शनिवार है, तो चौथा दिन यदि शनिवार हुआ तो फिर ग्यारहवां दिन भी होगा आपका, उसके बाद अठारहवां साथ साथ ऐड करते जाएं, ऐसा एक प्रश्न हम लोग किए थे। फिर आपका पच्चीसवां दिन शनिवार होगा, तो सिंपल सा बात है, पच्चीसवां शनिवार होगा तो छब्बीसवां कौन सा होगा, रविवार ही होगा, ठीक है, तो ये रवि होगा।
और इससे पाँच दिन पहले आपको बताना है, तो पाँच दिन पहले क्या आ जाएगा आपका, यानी इक्कीसवां दिन के बारे में पूछा जा रहा है, तो इसे पाँच दिन पहले कर दे। रवि से पहले आपका शनि हो गया, फिर शुक्र हो गया, फिर आपका बृहस्पति हो जाएगा, बुध और ये मंगल। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मंगल आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है आपका, दिए गए वृत्त का क्षेत्रफल छत्तीस पाई दिया है, इसको छह बराबर भागों में बांटा गया है, चाप पीक्यू की लंबाई आपको बतानी है कितनी होगा। वृत्त का क्षेत्रफल आप सभी को पता ही है क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। तो एरिया जो होगा, क्षेत्रफल कितना हो जाएगा आपका, पाई आर स्क्वायर. तो यानी ये यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल तो दिया है छत्तीस पाई, तो हम लोग छत्तीस पाई के इक्वल कर दे पाई आर स्क्वायर को, यहाँ से आर निकल जाएगा, पाई से पाई कैंसिल, आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, रूट अंडर थर्टी सिक्स, ठीक है। तो आर यहाँ से आपका कितना आ जाएगा, प्लस माइनस सिक्स, यानी सिक्स मान लेते हैं यहाँ पे आर आ गया आपका, ठीक है। चाप पी क्यू की लंबाई आपको बताना है, तो एक तो परिधि का हिस्सा होता है, आपको पता है वृत्त का परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है, तो टू पाई आर हम लोग निकाल लिए कितना, छः, तो छः कर दिए, यानी बारह पाई हो जाएगा आपका परिधि, ठीक है। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब पी क्यू का लंबाई यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, तो बारह पाई में यहाँ पे देखिए कितना हिस्सा है, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः हिस्सा दिख रहा है। ये पूरा परिधि क्या है, ये आपका पूरा परिधि है ये वाला, तो ये पूरा तो छः हिस्सा है, एक हिस्सा इसमें बताना है, तो दो से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, दो छक बारह, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका ये, सॉरी दो से नहीं छः से डिवाइड करना होगा ना, यहाँ पे छः हिस्सा है, ये टोटल बारह है, तो छः से डिवाइड करना होगा, तो ये कितना आ जाएगा, दो पाई, तो दो पाई जो है ये आ गया आपका, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका, टू पाई हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे कभी कभी क्या देता है ये प्रश्न में, यहाँ पे आपको एंगल दे देगा, ठीक है। तो अगर एंगल दे देता तभी भी आप बना सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे देता है कि थर्टी डिग्री एंगल है, ठीक है, तो आपको पता है कि किसी भी पॉइंट पर तीन सौ साठ डिग्री बनेगा, तो आप क्या करते थर्टी डिवाइड तीन सौ साठ और इंटू क्या कर देते आप बारह पाई, ठीक है, आपका आंसर आ जाता, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। एक परीक्षा में एक छात्र को सफल होने के लिए पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने होते हैं, वह केवल पचास अंक प्राप्त करता है और चार अंकों से असफल हो जाता है, अधिकतम अंक क्या होगा, ठीक है। ऐसा ऐसा प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। देखिए तो यहाँ पे दिया है कि पचास अंक उसको प्राप्त हो रहा है, लेकिन वो चार अंक से क्या हो जा रहा है, फेल हो जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब पास होने के लिए यहाँ पे अंक कितना चाहिए, तो चौवन चाहिए टोटल, इसमें कोई डाउट नहीं है। चौवन नंबर आता तो क्या हो जाता, पास हो जाता। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बताया जा रहा है कि 45 प्रतिशत अगर अंक आता तो पास हो जाता। इसका मतलब तो यही हुआ कि 45 प्रतिशत किसके बराबर हो जाएगा, चौवन को। तो आपको 100 प्रतिशत का मीनिंग आप निकाल ही सकते हैं यहाँ से, कोई डाउट नहीं होगा। तो 100 प्रतिशत कितना के बराबर हो जाएगा, तो चौवन डिवाइड कितना हो जाएगा आपका, ये कितना है, पैंतालीस प्रतिशत है ना, हाँ तो पैंतालीस कर लेंगे और डिवाइड ये सौ प्रतिशत, तो ये सौ, बस इसको क्या कर देना है, यहाँ से आपको डिवाइड कर देना है। देखिए तो ये नौ छक चौवन, नौ पचे पैंतालीस हो गया, पाँच से पाँच दूने दस, बीस छक एक सौ बीस, कितना एक सौ बीस जो है मैक्सिमम मार्क्स हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा सारे लोग को। देखिए पचास अंक कोई जो है बालक प्राप्त करता है और चार अंक से फेल कर जाता है, इसका मतलब क्लियरली है कि उसको अगर चार अंक और मिल जाते यानी चौवन नंबर मिल जाता तो पास हो जाता। और क्वेश्चन में क्या बताया जा रहा है कि पैंतालीस प्रतिशत मिल जाता तो पास हो जाता, इसका मतलब ये पैंतालीस प्रतिशत चौवन के बराबर होगा। तो आपको पता है हंड्रेड प्रतिशत, सौ से तो ज़्यादा कोई प्रतिशत होता नहीं है। ठीक है, तो सौ प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो चौवन डिवाइड पैंतालीस इंटू हंड्रेड। चलिए ये हो गया आपका एक सौ तेरह। नेक्स्ट देखते हैं एक सौ चौदह, वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद जिसकी स्थापना दिसंबर दो हज़ार में हुई थी, इसका अध्यक्ष होता है तो रिजर्व बैंक के गवर्नर, केंद्रीय वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री या वित्त आयोग का अध्यक्ष। तो इसका अध्यक्ष कौन होता है, वित्त मंत्री, केंद्रीय वित्त मंत्री ही। डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टवे ने आर्थिक विकास की प्रक्रिया को कितने चरण में बांटा है? डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टवे के द्वारा जो है ये पांच चरण में, चार में या तीन में, छः में। आंसर करें इसका। सही आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, पांच चरणों में बांटा गया है। ठीक है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू रोस्टवे इनका एक पुस्तक है जिसका नाम है आपका the stages of the economic growth. ठीक है, और इसी में जो है आर्थिक विकास को जो है पांच चरण में बांटा गया है। एक पारंपरिक समाज यानी ट्रेडिशनल सोसाइटी, ठीक है, आत्म आत्म जो है स्फूर्ति, पूर्ववर्ती अवस्था, आत्मस्फूर्ति अवस्था, परिपक्व अवस्था और उच्च जन उपयोग की अवस्था, इतना सारा जो है इनके द्वारा बताया गया है, यानी पांच याद रखेंगे। अगला है निम्नलिखित में से किस एक का महत्व मीठी क्रांति से है? शहद उत्पादन, गुड़ उत्पादन, चीनी या सिरका। तो यह आसान सा प्रश्न है, शहद उत्पादन ही मीठी क्रांति कहलाएगी। पूसा रूबी निम्न में से किस एक की उत्तम किस्म है? टमाटर की, आलू की, गोभी की या भिंडी की? सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन ए, टमाटर की। निम्नलिखित कथनों विचार कीजिए और बताइए। देखिए दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश दस की वृद्धि बीस दशमलव दो रहा था। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दस की वृद्धि वाला जिला गौतम बुद्ध नगर रहा था। दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, सही है, तो ऑप्शन यहाँ पे सी ही होगा। ठीक, भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो ये बताना है, चतुर्थ है, तृतीय है, द्वितीय या पंचम। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा आपको? आपका तृतीय पंचवर्षीय योजना। ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ में, चूंकि आपको ये जो बना था कब बना था, उन्नीस सौ पैंसठ में, तो उन्नीस सौ पैंसठ किसके अंदर आएगा, उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ में ही आ जाएगा, तृतीय पंचवर्षीय योजना ही सही होगा। कौन सा एक नकदी फसल नहीं है? गन्ना, रबर, तंबाकू या सोयाबीन। तो गन्ना तो नकदी, तंबाकू भी रबड़ है, सोयाबीन हो जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट देखते हैं, अब मई का करंट अफेयर है, यहाँ से 20 प्रश्न पूरा आपका करंट अफेयर का है, ठीक है। देखिए मई 2023 में निम्नलिखित में से किस स्थान पर देश के पहले राष्ट्रीय बाढ़ सुरक्षा केंद्र को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई? तो ये जो हो जाएगा आपका जयपुर। 2023 में भारत सरकार द्वारा चलाया गया ऑपरेशन करुणा का मुख्य उद्देश्य क्या था? ये शायद क्वेश्चन रिपीट कर रहा है। तो देखिए म्यांमार से चक्रवात मोचा से प्रभावित लोगों को सहायता करना। किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है मनाया जाता है? ठीक है, तो ये 22 मई को मनाया जाता है। मई 2023 को किस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार champion of the order of Legahu से सम्मानित किया गया? ये सम्मान पपुआ न्यू गिनी का था। पनडुब्बी जो है बाघ सीर से संबंधित लिखित कथनों विचार कीजिए, बताइए असत्य कथन यहाँ बताना है, गलत, ठीक है। देखिए तो ये भारतीय नौसेना कलवरी क्लास प्रोजेक्ट 75 की छठी स्कॉर्पियन पनडुब्बी है। इसका निर्माण मझगांव डाक शिपयार्ड बिल्डर्स को द्वारा किया गया है। देखिए दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, सही है यहाँ पे, लेकिन गलत बताना है तो ऑप्शन क्या बनेगा आपका, डी ही बनेगा। अगला है आपको मई 2023 में इकसठवां वैश्विक सुपर कंप्यूटर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? आंसर करें इसका। तो इकसठवां वैश्विक सुपर कंप्यूटर सम्मेलन आयोजन कहाँ हो गया आपका? ये हैमबर्ग जर्मनी में। अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 127। मई 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा तुर्की देश के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति बने? तो ये कौन बने हैं? तो आपको रेसेप ताइप एर्दोगन। तो तुर्की के एर्दोगन जो है राष्ट्रपति नए निर्वाचित हुए हैं। ये इनका तीसरा कार्यकाल है, अब 2028 तक यही रहेंगे। अगला देखिए, मई 2023 में किस राज्य किस राज्य ने भारत की पहली पॉड टैक्सी परियोजना शुरू करने की घोषणा की? तो ये जो है उत्तर प्रदेश के द्वारा। मई 2023 में केंद्रीय पतन, पोत परिवहन और जल मार्ग मंत्री के द्वारा किस देश में स्थित शीतवे बंदरगाह पे भारत के पहले मालवाहक जहाज की अगुवाई की गई? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे म्यांमार। मई 2023 में बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2023 का शुभंकर जारी किया गया। इसका नाम क्या था? तो इसका नाम था जीतू। इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 से संबंध में बताना है सही। 2023 में यह पुरस्कार टाइम शेल्टर पुस्तक को प्रदान हुआ। इसके लेखक जॉर्जी जो है गोस्टोपो डिनो है। सही आंसर दोनों ही है तो ऑप्शन सी बनेगा। विश्व आर्थिक स्थिति और संभावना मिड 2023 नामक रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें वर्ष 2023 में भारत के विकास दर 5.8% अनुमानित किया गया। रिपोर्ट जारी की जाती है किसके द्वारा? विश्व बैंक के द्वारा, आईएमएफ के द्वारा, यूएनडीपी। तो ये आप लोग आंसर कर लिए होंगे। देखिए भारत का विकास दर 5.8 विश्व बैंक के द्वारा, ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पे भी ही बनेगा। अगला देखिए, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा राष्ट्रीय तटीय पुलिस अकादमी अस्थायी परिसर की आधारशिला कहाँ रखी गई? ये द्वारका गुजरात में।
अगला है, मई 2023 में जी सेवन राष्ट्रों का शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? क्यूबेक सिटी, हिरोशिमा, स्लास एल्माऊ या तायोरिमा? तो ये जो है हिरोशिमा जापान में जी सेवन। मई 2023 में प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रिका टाइम मैगजीन ने किस भारतीय अभिनेत्री को अपने कवर पेज पर स्थान दिया? तो ये दीपिका पादुकोण को दिया गया था। दुबई स्थित एयरलाइंस एमिरेट्स द्वारा विश्व के पहले रोबोटिक चेक इन असिस्टेंट का अनावरण किया गया, इसका नाम क्या है? दी सारा इसका नाम था। किस देश के द्वारा लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल खाइबर खाइबर का परीक्षण किया गया? देखिए ये जो है ईरान के द्वारा, ईरान के द्वारा लंबी दूरी का बैलिस्टिक मिसाइल खाइबर का परीक्षण किया गया। इसका मारक क्षमता देखेंगे तो लगभग 2000 किलोमीटर। मई 2023 में भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद का हवाला देते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण स्थापित करने वाला अध्यादेश इसके अनुकूल नहीं है? ये अनुच्छेद जो है दो सौ उनचालीस जो है आपका ए ए। अगला देखें, अगला प्रश्न है यहाँ पे, मई जो है 2023 में संयुक्त नौसैन्य अभ्यास टाइगर शार्क 40 का आयोजन किन जो है दो देशों के मध्य संपन्न हुआ? तो ये जो है बांग्लादेश और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच टाइगर शार्क 40। मई दो हज़ार में ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ किया गया? लंदन यूके में, न्यूयॉर्क यूएसए है, दुबई में या ब्यूनस आयर्स में? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आपका लंदन यूके में। ठीक है, ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था। तो इस तरह से 140 प्रश्न फिनिश हुआ और टेस्ट आपका नंबर 9 भी फिनिश हो गया। तो इसका और टेस्ट बचा हुआ है जो आपको अगले दिन मिल जाएगा, वो हिंदी से रिलेटेड है, टेस्ट नंबर 10। तो आपका Dhyeya IAS का टेस्ट सीरीज जो है कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, बाकी आपका कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।